हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप अच्छे होंगे। वेलकम टू Apni Kaksha. यहाँ पे एक इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की एक सीरीज चल रही है जिसके अंदर मैं पूरी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाने वाला हूँ। अब तक मैंने पीरियोडिक टेबल पढ़ा दिया है जो कि एक बेसिक सा चैप्टर था जिसका आना बहुत जरूरी है आपके लिए अगर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को समझना है तो। और इसके बाद मैंने पढ़ाया था बेसिक इनऑर्गेनिक नॉमेनक्लेचर। उस चैप्टर के अंदर मैंने कुछ नाम लिखने सिखाए थे, क्योंकि अगर उनके नाम आपको आते होंगे, याद होंगे, समझ में आएंगे तो आगे आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होने वाली है। और इसके बाद हमारा जो तीसरा चैप्टर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसका नाम है Chemical Bonding। आप चाहे आई I T JEE की तैयारी कर रहे हो या आप NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो, दोनों के लिए ज़रूरी है कि ये चैप्टर उसको बहुत ही अच्छे तरीके से आता हो, केवल आता ना हो, उसके सारे सवाल आप अटेम्प्ट कर पाते हो, एक भी सवाल ना छूटे आपसे, एक भी क्वेश्चन आपसे ना छूटे, ऐसी प्रिपरेशन होनी चाहिए इस चैप्टर के लिए। ठीक है, इस चैप्टर की वेटेज ज़्यादा होती है आपके पेपर के लिए। यहाँ पे देखिए मैं क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ। अगर आप किसी कोटा के इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हो या आप किसी ऑनलाइन में एनरोल करके रखे हों, इसके बावजूद आप ये लेक्चर्स जरूर देखना, आपको अंतर भी महसूस होगा और आराम से सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। तो चलिए जी, यहाँ पे देखते हैं हमें क्या पढ़ना है। यहाँ पे हमें पढ़ना है लुईस स्ट्रक्चर के बारे में, इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा Octet Rule, फिर रेजोनेंस, इसके बाद पढ़ाऊंगा वीबीटी मतलब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। मैं यहाँ पे टॉपिक्स लिख करके रखा हूँ ताकि आपको लगे कि हाँ भाई ये सारी चीज़ मैं यहाँ पे पढ़ा दूंगा आपको। क्या क्या होगा, हाइब्रिडाइजेशन एंड वीएसईपीआर, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिहाज से। अगला देखते हैं बॉन्ड पैरामीटर्स मतलब bond angles, bond strength, bond energy, catenation property, इन सब के बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। और इसके बाद बॉन्ड का एक दूसरा पैरामीटर होता है जहाँ पे आपको डाइपोल मोमेंट पढ़ना होता है जी। इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा बैक बॉन्डिंग, ब्रिज बॉन्डिंग, और इसके बाद देखिए क्या है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसके बाद चर्चा होगी आयनिक कंपाउंड पे, और वहां पे एक रूल पढ़ाया जाएगा, नाम है उसका फजान रूल। ओके भैया, ये चारों पॉइंट पढ़ने के बाद, मतलब ये चारों चीजें पढ़ने के बाद, अब ये जो फिफ्थ नंबर पे है, यहां से सवाल बहुत ज्यादा बनते हैं। क्या बोल रहा हूं मैं, यहां से सवाल बहुत ज्यादा बनते हैं और होते बहुत ही आसान, वेरी इजी। मैं आपको इस तरीके से कराऊंगा कि आपको एमओटी के हर शब्द आपके दिमाग में टिके होंगे। आप इसकी सारी चीज़ों को प्रैक्टिस करेंगे यहीं क्लास में और घर पर उसको अच्छे तरीके से दोहराएंगे तो सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी रिलेटेड टू मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी। और नए क्वेश्चंस जैसे कि एडवांस पूछता है वैसे क्वेश्चंस भी आप टैकल कर पाएंगे, क्योंकि हम यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से एमओटी आपको सिखाएंगे। ठीक है, हम कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे कि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट दिया थोड़ा सा छोड़ दिया, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। एक एक शब्द, एक एक लाइन पढ़ाई जाएगी आपको। अगला मैं पढ़ाऊंगा hydration energy, thermal stability and metallic bond. ये जो चीज़ है, ये तीनों चीज़ों को मैं पढ़ाता हूं एस ब्लॉक के अंदर। कहाँ पे? एस ब्लॉक के अंदर। एस ब्लॉक आपको अच्छे से समझ में आएगा जब हम इन तीनों पर चर्चा कर चुके होंगे। और मैं चाहता हूं कि इन तीनों के पर चर्चा जो है मैं इसी ब्लॉक के अंदर करूं। पढ़ाने को तो मैं यहाँ पढ़ा सकता हूं, लेकिन यहाँ पर पढ़ाने का फ़ायदा ये है कि यहाँ एस ब्लॉक के अंदर इनके एप्लीकेशंस आपको दिख जाएंगे और आपने अभी-अभी थ्योरी पढ़ी, उसके एप्लीकेशन देख लिए तो निश्चित रूप से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो इस तरीके से एक आपको यहाँ पे ब्रीफ मिल चुका है कि ये चैप्टर कैसे चलने वाला है। चलिए जी, शुरुआत कर लेते हैं पहले लुईस स्ट्रक्चर से। बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, आपने क्लास में देखी होगी। देखिएगा आपके लेक्चर वन में तीन चीज़ें कवर की जाएंगी। क्या क्या? Lewis structure, octet rule and resonance. बहुत बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है, इत्मीनान से पढ़िए, आराम से पढ़िए, सब समझ में आएगा आपको। चलिए जी नेक्स्ट पर चल लेते हैं। अगर आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो मैं अपना नाम बता देता हूँ। मेरा नाम है कुंवर ओम पांडे। मैंने अपनी मास्टर्स कंप्लीट करी है आईआईटी दिल्ली से, ग्रेजुएशन में गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ और हमने एक एग्ज़ाम दिया हुआ है जिसको बोलते हैं जूनियर रिसर्च फेलोशिप। ये देना होता है जब आप मास्टर्स कंप्लीट करते हो या आपको पीएचडी करनी हो या किसी यूनिवर्सिटी में आपको प्रोफेसर बनना हो, उसके लिए जेआरएफ एक एग्जामिनेशन है, वो देना होता है। उसमें मेरी रैंक थी ए I R thirteenth. ये सब बताने का सिर्फ एक रीज़न है कि आप ये समझ पाएँ जिससे हम पढ़ रहे हैं वो हमें पढ़ाने योग्य हैं। बाकी दूसरी चीज़ बता दूं, पिछले पाँच साल से मैं आईआईटी JEE और NEET के बच्चों को पढ़ा रहा हूं। ये मेरे टीचिंग का सिक्स्थ ईयर है। तो चलिए जी शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे बॉन्ड के बारे में, बॉन्ड का मतलब समझेंगे। अक्सर बॉन्ड वगैरह हम इस तरीके से देखते हैं, जैसे मान लीजिए ए है, एक दूसरा एलिमेंट बी है, हमारे लिए यहाँ पे ऐसे बीच में एक लाइन बना दिया जाता है, तो बोला जाता है ए और बी के बीच में क्या प्रेजेंट है, एक बॉन्ड प्रेजेंट है। ये जो लाइन आप देखते हो ना, ये लाइन जो है रिप्रेजेंटेशन है किसका, बॉन्ड का। अब मैं बताता हूं बॉन्ड का मतलब क्या होता है। बॉन्ड एक्चुअली रिप्रेजेंट करता है, बॉन्ड रिप्रेजेंट करता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को। क्या कह रहे हो सर? हाँ जी यही है, जो कोई भी बॉन्ड होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। यहां पर हम ये बताना चाह रहे हैं कि ए और बी एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, तो उसको साइंस की लैंग्वेज में बोलेंगे कि मेरे भैया ए और बी जो हैं एक दूसरे के साथ बॉन्डेड हैं, मतलब उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, वो एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं। अब जो जो बॉन्ड हमें पढ़ना है वो यहाँ पे लिखे गए। कुछ स्ट्रांग बॉन्ड होंगे, कुछ वीक बॉन्ड होंगे। स्ट्रांग बॉन्ड के अंदर आते हैं, देखो भैया इतने कौन कौन से, कोवेलेंट बॉन्ड, अभी नाम सुनिएगा, covalent bond, coordinate bond, ionic bond and metallic bond. क्या बोला मैंने? स्ट्रॉन्ग के अंदर चार आएंगे, covalent, coordinate and ionic bond, and अगला होगा मेटालिक बॉन्ड। और यहां पे जो ये मेटालिक बॉन्ड है ये मैं आपको एस ब्लॉक के अंदर पढ़ाऊंगा। कहां पे पढ़ाऊंगा भैया? एस ब्लॉक के अंदर पढ़ाऊंगा और वहीं पे मैं इसका एप्लीकेशन आपको सिखा दूंगा। तो जो आप ये तीन चीजें देख रहे हो स्ट्रॉन्ग के अंदर, ये वाली, ये यहीं पर केमिकल बॉन्डिंग के अंदर कवर कर दी जाएंगी, मतलब कि केमिकल बॉन्डिंग के चैप्टर के अंदर। अगला है हमारा वीक बॉन्ड। वीक बॉन्ड मतलब ए और बी एक दूसरे को बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से नहीं खींच रहे हैं तो इसको बोलते हैं वीक बॉन्ड। और अगर ए, ए और बी एक दूसरे को ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से खींचेंगे तो इसको बोला जाता है स्ट्रॉन्ग बॉन्ड। वीक बॉन्ड के अंदर आता है hydrogen bond and van der Waals force of attraction. क्या? Hydrogen bond and van der Waals force of attraction. कई टीचर्स जो है इस तरीके से भी पढ़ा देते हैं कि वंडर वॉल के अंदर जो है हाइड्रोजन बॉन्ड आता है। चिंता करने की कोई बात नहीं है, ये स्पेशल नाम है, इसको हमें अलग से ही पढ़ने में मजा आता है। ठीक है भाई, तो हम वहां पे पढ़ेंगे हाइड्रोजन बॉन्ड एंड पढ़ेंगे क्या, वंडर वॉल। इन दोनों के बारे में भी हम इसी चैप्टर में सीखेंगे। केमिकल बॉन्डिंग के अंदर ही हम ये दोनों चीजें सीखेंगे। तो हमें मेनली कितने सीखने हैं, ये तीन बॉन्ड सीखने हैं और ये दो बॉन्ड सीखने हैं इन केमिकल बॉन्डिंग। ठीक है भैया जी, नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट में देखिए क्या लिखा गया है। पहली चीज लिखी लिखा है कोवेलेंट बॉन्ड। क्या? कोवेलेंट बॉन्ड। इसको समझना, इसको कुछ इस तरीके से समझिए, जैसे मान लीजिए हमारे पास ए और बी दो एलिमेंट हैं। क्या हैं? दो एलिमेंट हैं, और ए के पास एक इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन हैं? मान लो ए के पास एक इलेक्ट्रॉन है और बी के पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है। अब होता क्या है, ए की इच्छा है कि वो खुद को स्टेबलाइज कर लें, खुद को थोड़ा ठीक ठाक स्थिति में कर लें ताकि वो नेचर में सरवाइव कर सकें। इसलिए वो अपने इस पड़ोसी के पास जाते हैं, कहते हैं भैया चलो ऐसा करते हैं, दोनों मिलकर के गठबंधन कर लेते हैं, दोनों एक दूसरे के साथ मिल लेते हैं और ऐसा करते हैं इन इलेक्ट्रॉन्स पर हमारा भी हक होगा और तुम्हारा भी हक होगा। किसका हक होगा? इस ए और बी पर ए का भी हक होगा और बी का भी हक होगा। तो यहां पे अगर इस तरीके की बॉन्डिंग हो रही है तो इसको बोला जाता है कि इस तरीके की बॉन्डिंग को बोला जाता है क्या?
कोवलेंट बॉन्ड। दोबारा बोलूंगा मैं, इन दोनों के बीच में जो ये बॉन्ड बन रहा है, जहां पे आप ये देख रहे हो ए भी एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, बी भी एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, मतलब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा अगर, तो वहां पे बनेगा कोवलेंट बॉन्ड। लिखा गया है कि bond is formed as a result of sharing of an electron pair. क्या लिखा है भैया? Where each combining atom contribute at least one electron to the shared pair. यहां पे जो आपको ये शेयर्ड पेयर दिख रहा है, इसमें एट लीस्ट ये भी एक दें और ये भी एक दें, तो यहां पे बन रहा होता है कोवलेंट बॉन्ड। समझ में आ चुका होगा। चलिए जी, इसी को समझाऊंगा आगे, ठीक है। और इसी कोवलेंट बॉन्ड को समझाएंगे बाय यूजिंग लुईस स्ट्रक्चर। तो लुईस स्ट्रक्चर को यूज करके हम ये आपको बताने की कोशिश करेंगे कि ये कोवलेंट बॉन्ड बनता कैसे है। अब देखिएगा लुईस स्ट्रक्चर में हमें करना क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। यहां पे हमें क्या करना होता है, हमें पहले एक सेंट्रल एटम ढूंढना होता है जिसके किनारे किनारे कुछ साइड एटम्स लगाने होते हैं। कहने का मतलब क्या है भैया, देखो जैसे ए है और बी है। अभी तो क्या था, अभी ए के किनारे सिर्फ बी था, सिर्फ एक ही, तो कोई भी सेंट्रल नहीं है। इनमें दोनों क्या है, साइड एटम है, दोनों किनारे हैं। यहां पे तो चिंता की बात नहीं है। लेकिन अगर ए से एक दूसरा बी और जुड़ने आ जाता तो यहां पे ए को हम क्या बोलते, ए को बोलते सेंट्रल एटम। और यहां पे ए के पास मान लो एक इलेक्ट्रॉन यहां देने के लिए है और बी के पास यहां भी है और ए के पास यहां भी एक इलेक्ट्रॉन देने को है और यहां भी है, तो यहां पे क्या होगा, बॉन्ड बनेगा और यहां पर भी बॉन्ड बनेगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। अब देखो ए ने क्या किया, ए ने एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन शेयर किए, एक शेयर किया इनके साथ, एक शेयर किया इनके साथ। अब जो कैपेसिटी ऐसी रखता हो कि उसके पास एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे तभी वो सेंट्रल एटम बन सकता है, तभी वो बीच में रह सकता है, तभी वो दो साइड एटम को खुद से कनेक्ट कर सकता है। इतनी बात समझ में आ गई होगी जी, इतना समझ में आ गया। दूसरी चीज, इसको देख करके बताओ, जैसे मान लीजिए लिखा जाए ए बी टू, क्या लिखा जाए, ए बी टू। तो ए बी टू को देख करके ये बताओ कि कौन सा सेंट्रल एटम होगा। सिंपल सी बात, जो लेस इन नंबर होगा, जिनका नंबर कम होगा वही क्या होगा, सेंट्रल एटम होगा। तो ए क्या था, कम था नंबर में, तो हमने उसको बीच में रखा, और जो ज्यादा थे उनको हमने क्या किया, किनारे कर दिया। तो सेंट्रल एटम को पहचानने का पहले तरीका याद रखेंगे कि लेस इन नंबर होना चाहिए। जैसे कि आप देख रहे हो ए बी टू में बी तो दो हैं, ए क्या है, एक ही है, इस वजह से हम ए को घोषित कर रहे हैं क्या, सेंट्रल एटम। अच्छा जी, अगला चीज सुनिएगा, मान लीजिए कि कहीं पे दोनों के नंबर सेम हो जाएं, क्या हो जाए, दोनों के नंबर सेम हो जाएं, उस कंडीशन में हमें देखना होगा लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट।
क्या बोला मैंने? जो एलिमेंट ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं होगा, मतलब कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, उसको हम सेंट्रल एटम घोषित करेंगे। इनके एग्जांपल्स मैं पढ़ाऊंगा, अभी फिलहाल सुनते चलिए। अगली चीज है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ बॉन्ड्स। अगर भाई आपको क्या करना है, सेंट्रल एटम बनाना है और बहुत सारे साइड एटम जोड़ने हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बॉन्ड्स बनाने पड़ेंगे सबके साथ, सबके साथ अटैचमेंट दिखाना पड़ेगा। तो वहां पे क्या बोला जाएगा कि मैक्सिमम नंबर ऑफ बॉन्ड्स बनाने वाले जो लोग होंगे वही जो है, वही एलिमेंट, वही एटम जो है सेंट्रल एटम बन सकता है। तो I hope आपको ये समझ में आया हो कि सेंट्रल एटम हम किसको बनाएंगे। चलिए इन सारी चीजों को मैं एग्जाम्पल से समझाऊंगा। पहला एग्जाम्पल है यहाँ पे एच एफ। तो देखिएगा एच एफ कैसे बनाएगा। तो ये रहा भैया देखो हमारा एच, ठीक है। इस एच के किनारे बताओ कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं। अरे हाइड्रोजन के पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, तो वही जो है इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा। अच्छा, एफ के पास क्या होगा, देखो भाई एफ के पास होगा टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बताओ कितना, नाइन, जिसमें से n is equal to one, मतलब कि सेल नंबर वन में दो हो जाएगा। अरे यार इसका कैसे लिखते हो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये सब तो आपको आता होगा क्योंकि आपने क्या पढ़ रखा है, पीरियोडिक टेबल, वहां मैंने बहुत अच्छे तरीके से सिखाया है। टू सेवन होगा, ठीक, तो टू हो गया सेल नंबर वन में, सेल नंबर टू मतलब वैलेंस सेल के अंदर सेवन इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अगर सेवन इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो मैं यहाँ पे सेवन इलेक्ट्रॉन्स बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तीन बना दिया, चार, पांच, छह, सात। देखिए फ्लोरीन के किनारे किनारे आपको कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं भाई, सात इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। यहां पे सात इलेक्ट्रॉन है, यहां हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है। अब एक चीज देखना ध्यान से, ये फ्लोरीन चाहता है, क्या बोल रहा हूं, ये फ्लोरीन चाहता है खुद को इनर्ट बनाना। क्या करना चाहता है, खुद को इनर्ट बनाना चाहता है। मतलब कि, मतलब कि भैया इस फ्लोरीन के बगल में कौन है, नियॉन। चाहता है फ्लोरीन यार कि मैं जो है नियॉन का, इनर्ट गैस का कॉन्फ़िगरेशन गेन कर लूं, जिसका क्या था टू सेवन था पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब इसको अगर नियॉन बनना है तो टू एट बनना पड़ेगा। अब टू एट बनने के लिए बताओ उसको क्या चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो उसको वो इलेक्ट्रॉन पाने के लिए वो क्या करेगा, इस हाइड्रोजन के साथ गठबंधन करेगा, मुलाकात करेगा। और वो जो मुलाकात यहां पे आपको दिख रही है, इसी मुलाकात का नाम है कोवलेंट बॉन्ड। यहां पे यही बोला जाएगा कि एच और एफ जो है दोनों एक साथ जुड़ रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं, लेकिन ये करते कब हैं, जब वहां पे sharing of an electron pair होता है, जिसमें एक का कंट्रीब्यूशन ये वाला इन्होंने दिया और ये वाला इन्होंने दिया। तो इस तरीके से एच और एफ का Lewis Dot Structure बन जाता है। क्या बनाया मैंने, Lewis Dot Structure बनाया। ध्यान दीजिएगा डॉट क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि डॉट लिख करके मैंने यहां पे इलेक्ट्रॉन्स को रिप्रेजेंट किया है। इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा, अब आप कहोगे कि सर हाइड्रोजन का क्या फायदा हुआ, हाइड्रोजन इनसे क्यों जुड़ना चाहेगा? उसका जवाब यह है कि देखो भाई, हाइड्रोजन के अगला वाला क्या होता है? हीलियम। यहाँ पे वन, यहाँ पे टू। और हीलियम क्या होता है? ये होता है इनर्ट। ये क्या होता है? इनर्ट होता है। इसका मतलब हाइड्रोजन अगर इनर्ट बनना चाहे तो उसके पास दो इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। इसी इनर्टनेस को गेन करने के लिए वो क्या करता है? इनसे शेयरिंग करता है। तो जब ये इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इनके साथ शेयर होगा, तो इस इलेक्ट्रॉन पर, कौन से वाले पर, इस वाले इलेक्ट्रॉन पर इस हाइड्रोजन का हक बन जाएगा। इस वजह से बोला जाएगा कि ये जो हाइड्रोजन यहाँ पे आप देख रहे हो, ये जो आप यहाँ पे हाइड्रोजन देख रहे हो भैया, उस पे जो है दो इलेक्ट्रॉन इस तरीके से दिखाया जा सकता है। अब हाइड्रोजन के पास समझ लो दो इलेक्ट्रॉन थे, एक अपना खुद का, एक इस फ्लोरीन का। इतनी बात समझ में आई। और जो हमारा फ्लोरीन है उसके पास टोटल आठ इलेक्ट्रॉन है, इस तरीके से आप दिखा सकते हो। यहां पर फ्लोरीन के पास क्या दिख रहा है? आठ इलेक्ट्रॉन, सात उसके खुद के, एक ये हाइड्रोजन वाला। आई होप आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो ये सिंपल सी बात थी। जी भाई साहब चलते हैं पीछे। इतनी बात समझ गए, कोई दिक्कत हुई क्या? नहीं हुई होगी। यहाँ पे मैंने क्या बनाया था वो एक बार दोबारा बना देता हूँ। यहाँ पे मैंने बनाया था कि इनके बीच में क्या है, दो इलेक्ट्रॉन इस तरीके से है, ठीक। तो H और F को इस तरीके से लिखेंगे। अब ये देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसके लिए हम यहाँ पे लिख देते हैं H और F। क्या लिखेंगे? H और F। देखो भैया, H और F के बीच में जो दोनों इलेक्ट्रॉन थे वो इस बॉन्ड के अंदर हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो इस तरीके से मैं बना देता हूं। बाकी बताइए फ्लोरीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन बच गए? सात टोटल थे, एक यहां पे है। अब आपको क्या करना है, छह बनाने हैं। क्या करना है, छह इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे बना देने हैं। अभी जो आप ये फ्लोरीन के ऊपर ये छह इलेक्ट्रॉन देख रहे हो, जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते लेकिन इस फ्लोरीन की खोपड़ी पे आकर के बैठे हुए हैं, इनको एक नाम दिया गया है, इनको एक इज्जत बख्शी गई है, उनको बोला गया है लोन पेयर। क्या बोला गया है? उनको लोन पेयर बोला गया। यहीं पे सीख लीजिए, ये क्या है? ये है लोन पेयर। फ्लोरीन के ऊपर कितने लोन पेयर अगर कोई पूछ ले तो क्या जवाब आप दे पाएंगे? शायद आप जवाब देंगे कि भैया यहां पे तीन लोन पेयर है। इलेक्ट्रॉन कितने हैं? छह। इलेक्ट्रॉन कितने? One two three four five six electron है। अब सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो पेयर करोगे तो थ्री पेयर दिखेगा किसके ऊपर? फ्लोरीन के ऊपर। अगर मैं एक सवाल यहीं पे आपसे पूछ लूं कि बताइए यहां पे बॉन्ड पेयर कितनी हैं, इस मॉलिक्यूल एच एफ के अंदर बॉन्ड पेयर कितने हैं, यहां पे बॉन्ड पेयर कितने हैं, तो आप कहोगे कि सर ये जो दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं इन्हीं को हम बॉन्ड पेयर कहते हैं। तो यहां पर एक बॉन्ड पेयर है, बाकी तीन लोन पेयर है। चिंता करने की कोई बात नहीं, कई बार चीजें बताऊंगा आपको अपने आप याद हो जाएगा। अच्छा जी, अगला देखते हैं। अगले का नाम है बी एच थ्री। क्या है? B H three. अब कैसे बने आप बताओ, इसमें से सेंट्रल एटम मैं किसको मान लूं, किसको मानूं सेंट्रल एटम? जवाब दो यहां से कि सेंट्रल एटम वो होगा जो लेस इन नंबर होगा। कौन है लेस इन नंबर? बोरोन। क्या भाई, बोरोन। यहाँ पे बोरोन क्या है? एक ही प्रेजेंट। हाइड्रोजन कितने? तीन। इस वजह से बोरोन को हमने लिख दिया बीच में। आप बताइए बोरोन के बाहर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? आप कहोगे सर तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, हमें आता है क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। जी यहाँ पे बोरोन के बाहर होंगे तीन इलेक्ट्रॉन। कैसे पता चला? बोरोन को लिखा जाता है इस तरीके से फाइव, यहाँ पे क्या है इसका प्रोटॉन नंबर, इलेक्ट्रॉन भी उतने तो वन एस टू, फिर क्या लिखा जाएगा टू एस टू, फिर लिखा जाएगा टू पी वन। और यहाँ पे वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? तीन इलेक्ट्रॉन है, और इन्हीं तीन इलेक्ट्रॉन को हम यहाँ पे लाके कंसीडर करते हैं। ध्यान दीजिएगा मैंने क्या बोला, सिर्फ और सिर्फ वैलेंस सेल वाले इलेक्ट्रॉन ही लिए जाएंगे, क्योंकि मेरे भैया जो बॉन्ड बनता है ना वो सिर्फ और सिर्फ एटम के वैलेंस सेल से ही बन सकता है। जो बाहर सेल है उसी से मुलाकात हो सकती है जिससे आपको बॉन्ड बनाना है। यार अंदर वाले सेल से थोड़ी ना बॉन्डिंग होगी, इतनी बात तो समझ आती होगी जी। वहां पे तीन इलेक्ट्रॉन थे, मैंने लिख दिए। अच्छा सर अब आगे बताइए, आगे हमारे भैया है हाइड्रोजन। यहां पे हाइड्रोजन क्या है बताओ? हाइड्रोजन यहां पे क्या बोला जाएगा? Side atom. अगर ये सेंट्रल है तो हाइड्रोजन साइड एटम है। कहां लिखोगे? यहां पे लिख दो, जहां पे आपने इलेक्ट्रॉन लिखे हैं वहीं पर आप क्या करिए, हाइड्रोजन को लिख दीजिए। अब आप बताइए हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है? हाइड्रोजन के पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां पे हमने लिख दिया हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, यहां पर इसके सामने लिखिए हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, यहां पर आप लिख दीजिए हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन। तो आपको क्या दिख रहा है, क्या हाइड्रोजन के आसपास अब दो इलेक्ट्रॉन आ चुके हैं? जवाब है हाँ। अब लेकिन बोरॉन के पास टोटल कितने आए? बोरॉन के पास टोटल कितने आए? उससे पहले चलिए मैं आपको दिखाता हूं पहले हाइड्रोजन का। ये देखो, ये हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन आ गए, एक बोरॉन वाला एक खुद का। अब बताओ यहां पे जो ये बोरॉन है उसके पास कितने आए, उसके पास कितने आए? तो देखो भैया बोरॉन के पास ये देखो तीन हाइड्रोजन वाले, तीन उसके खुद, इसका मतलब ये हुआ कि बोरॉन के पास कहीं ना कहीं इतने आ रहे हैं। थोड़ा सा छोटा बनाना था, यहां लेके जाते हैं। ये देखो बोरॉन के पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हैं? अभी छह इलेक्ट्रॉन हैं। आप तो कह रहे थे कि सर बाहर आठ होंगे तभी अच्छा होगा। हाँ भैया मैं कह रहा था कोशिश करता है हर मॉलिक्यूल अपने आप को आठ करने की, लेकिन हर आदमी आईआईटी में तो नहीं जा रहा ना भाई। कोशिश सब लोग कर रहे हैं, जहां तक दौड़ पा रहे हैं दौड़ रहे हैं, क्योंकि ये रेस इतनी कठिन है, इतनी लंबी है मेरे भाई, तो यहाँ पे कुछ लोग पीछे रह जाते हैं। तो इस तरीके से ये बोरॉन भी पीछे रह जाता है, इसमें कोई तकलीफ नहीं है, ठीक। लेकिन अपने को तीन से उसने छह कर दिया, मतलब उसको पहले कुछ नहीं आता था, कम आता था, उसने मेहनत की, उसने अच्छे खासे वीडियोस देखे, उसको समझ आ गया कि चलो कम से कम साठ परसेंट नंबर तो मैं गेन ही कर दूंगा। अच्छा जी, इससे बहुत ज़्यादा सिलेक्शन भी उसका हो जाएगा। तो कुल मिला के समझ में आया कि बोरॉन के पास अभी छह इलेक्ट्रॉन है, इतने में कोई समस्या नहीं होगी। अब मैं थोड़ा बैक लेता हूं। अब मुझे यह समझाना है कि यहां पे लोन पेयर कहां है और बॉन्ड पेयर कहां पे है।
जी भाई साहब, कलर वही रखते हैं। देखो बॉन्ड बनाना है आपको, यहाँ पे बना दो, थोड़ा सा मैं बाहर बना रहा हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए। यहाँ पे अगला बॉन्ड बना रहा हूँ, यहाँ पे अगला बॉन्ड बना रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कितने बॉन्ड पेयर हैं, यहाँ पे तीन बॉन्ड पेयर हैं। बॉन्ड पेयर कितने हैं? बॉन्ड पेयर अब की बार हो गए तीन। इस यहाँ पे आपको तीन बॉन्ड दिख रहे हैं, यही है बॉन्ड पेयर। अच्छा जी, किसी के पास लोन पेयर है क्या? अरे यार बोरॉन के पास तो इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, और इस हाइड्रोजन के पास एक ही था, उन्होंने शेयर कर रखी है, और इनके पास तीन था, उन्होंने शेयर कर रखा है। इसका मतलब यहाँ पे कोई लोन पेयर नहीं है, यहाँ पे कोई लोन पेयर नहीं है। तो यहाँ पे आप लिखोगे कि इस मॉलिक्यूल के पास जीरो लोन पेयर है। और अगर इसको आप ये इलेक्ट्रॉन वाला पोर्शन नहीं बनाना चाहते, थोड़ा और इज्जत से बनाना चाहते हो, तो कुछ इस तरीके से बना लो, इस तरीके से बना लो, मतलब बॉन्ड वाला बना लो, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, हाइड्रोजन बना रहा हूँ, और इनके बीच में आपको क्या करना है, बॉन्ड बनाना इस तरीके से, ठीक है। आप इलेक्ट्रॉन नहीं दिखाना चाहते, आप इस तरीके से बनाइए, तो बी एस थ्री कुछ इस तरीके का दिखेगा। लेकिन अब जब ये मॉलिक्यूल आप देखोगे तो आपके दिमाग में क्लिक करेगा कि यहाँ पर जो ये बॉन्ड है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, बस इन्होंने दिखाया नहीं है। I hope आपको इतनी बात समझ आ गई हो। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट में लिखा गया कि आप एन एच थ्री मॉलिक्यूल बना करके दिखाइए। चलिए भैया आपको एन एच थ्री मॉलिक्यूल बना के दिखाता हूं। एन एच थ्री है तो बीच में क्या होगा, नाइट्रोजन। मुझे कैसे पता चला कि सेंट्रल एटम नाइट्रोजन होगा मेरे भाई? तो जवाब क्या दोगे, लेस इन नंबर। यहां पे क्या लिखा था, less in number, central atom के लिए, इस वजह से नाइट्रोजन जो है यहाँ पे लेस इन नंबर था, हमने लिख दिया। किनारे किनारे कितने हाइड्रोजन हैं सर, तीन हाइड्रोजन है, तीनों बना दो, ठीक है। थोड़ा सीधा बनाते हैं, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन आप बना लीजिए। इसमें कोई समस्या किसी को नहीं होनी चाहिए। अगला देखो भैया, इस नाइट्रोजन के बाहर वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं सर? नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब हम लिखते हैं तो कुछ इस तरीके से लिखते हैं, वन एस टू, अगला लिखते हैं टू एस टू, और अगला क्या होता है आप बताओ, टू पी थ्री होता है क्या? हाँ सर होता है। अगर टू पी थ्री है तो यहाँ पे टोटल पांच इलेक्ट्रॉन आपको दिखेंगे सेल नंबर टू के अंदर। इस वजह से यहाँ पे हम क्या लिखने वाले हैं, यहाँ पे हम लिखने वाले हैं पांच इलेक्ट्रॉन। तो देखिए कैसे लिखा जाएगा, दो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं और यहाँ पे एक एक इलेक्ट्रॉन लिख रहा हूं ताकि हाइड्रोजन के साथ वो क्या कर सके, बॉन्ड बना सके। तो ये हुआ पांच उसके पास। हाइड्रोजन के पास कितने हैं? हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन देखो भैया यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो इस तरीके से हम क्या देख रहे हैं कि हाइड्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में यहाँ पे इस तरीके से तीन बॉन्ड दिख रहे हैं। क्या यहाँ पे तीन बॉन्ड दिख रहे हैं? हाँ सर दिख रहे हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे बॉन्ड पेयर कितने हैं? यहाँ पे बॉन्ड पेयर हो गए थ्री। कितने? यहाँ पे थ्री बॉन्ड पेयर, एक दो तीन। बताओ लोन पेयर कितने हैं? लोन पेयर कितने भैया? लोन पेयर है सिर्फ एक जो यहाँ पे बचा हुआ है। जो बच जाता है किसी एटम के ऊपर उसको बोलते हैं लोन पेयर। दो इलेक्ट्रॉन था, लोन पेयर लिख दिया। लोन पेयर कितने? आप बोलोगे वन। ये लोन पेयर कहां पे प्रेजेंट है? सेंट्रल एटम नाइट्रोजन के ऊपर प्रेजेंट है। कोई समस्या है क्या? जवाब होगा आपका नहीं। अगला देखते हैं, लिखा है एन एच फोर प्लस। क्या लिखा गया? एन एच फोर प्लस। कुछ नया करने की जरूरत नहीं। ये है हमारा एन एच थ्री। ये क्या है हमारा एन एच थ्री।
NH3 से अगर NH4 plus बनाना है तो पहले समझो, इस नाइट्रोजन के किनारे, इस वाले नाइट्रोजन के किनारे आपको क्या करना पड़ेगा वो मैं बताता हूं। पहले आप इलेक्ट्रॉन दिखा लीजिए, यहां पे क्या थे, दो इलेक्ट्रॉन थे। क्या थे, दो इलेक्ट्रॉन थे। अब NH4 plus के लिए आपको हाइड्रोजन कितने रखने हैं, हाइड्रोजन रखने हैं चार। अब तीन तो बना रखे, चलिए एक हाइड्रोजन मैं यहां कहीं बना देता हूं, ठीक, और इस हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन होगा, वो क्या करेगा, इस वाले नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बना देगा। क्या करेगा, बॉन्ड बना देगा। कोई दिक्कत है क्या? नहीं है। सर यहां पे एक इलेक्ट्रॉन बच गया, हाँ हाँ बच गया बच गया, बात सही है तुम्हारी, इस नाइट्रोजन पे एक इलेक्ट्रॉन बच गया, लेकिन सिस्टम सेट है मेरे भाई, प्लस लिखा गया है, प्लस, प्लस का मतलब होता है कि यहां से इलेक्ट्रॉन निकाला जाएगा। क्या होगा, प्लस का मतलब इलेक्ट्रॉन निकाला जाएगा। तो इस सेंट्रल एटम नाइट्रोजन पर जो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहा है उसको हम क्या करेंगे, निकाल देंगे। प्लस कहने का मतलब क्या है कि हम ये वाला इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, यहां से हटा देंगे, उसकी सफाई कर देंगे। तो इस तरीके से जो अभी हमें चीज मिल रही है इसी को हम बोलते हैं NH4 plus. ये प्लस हम इसलिए लगाते हैं ताकि हम ये बता सकें कि इस नाइट्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन हमने उड़ा दिया, हटा दिया। हाँ सर समझ आ गया। अब आप बताइए कितने बॉन्ड पेयर होंगे, आप बताइए कितने बॉन्ड पेयर होंगे, कितने लोन पेयर होंगे, बॉन्ड कितने, बॉन्ड कितने, चार, एक दो तीन चार, गिनती भरपूर आती है, यहां पे आप लिखेंगे चार। लोन पेयर कितने, कहीं लोन पेयर दिख रहा है, हाइड्रोजन के पास कोई लोन पेयर है ही नहीं, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है ही नहीं, मतलब क्या हुआ, लोन पेयर यहां पे जीरो। तो आपको यह समझ में आया कि NH3 से NH4 plus कैसे बनता है, इसमें कोई समस्या है? नहीं होगी, नहीं होनी भी चाहिए। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला है BH4 negative. अच्छा जी, यहां पे एक चीज और देख लीजिए, अगर मैं यहां आपसे एक सवाल कर दूं कि बताइए इस नाइट्रोजन के किनारे क्या आठ इलेक्ट्रॉन हैं, तो शायद अब आपका जवाब होगा हाँ कि सर देखिए यहां पे आठ इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, और उसको देखने के लिए एक नजर चाहिए। नजर देखिए कहां पे है, यहां के बॉन्ड के बीच में दो इलेक्ट्रॉन, दो यहां पे, दो यहां पे, दो इनके बीच में, तो दो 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 एंड दो हो गया कितना, आठ इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब ये हुआ कि इस नाइट्रोजन के किनारे किनारे भैया आठ इलेक्ट्रॉन है। अगर यहां पे आठ इलेक्ट्रॉन है ना, तो उसके लिए एक शब्द यूज किया जाएगा जिसको लिखा जाता है, जिसको बोला जाता है ऑक्टेट। क्या लिखा जाता है, ऑक्टेट। ऑक्टेट कहने का मतलब है कि किसी एटम के किनारे किनारे अगर आठ इलेक्ट्रॉन हैं तो बोला जाएगा कि उस एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है, मतलब आठ इलेक्ट्रॉन को एक साथ मिला करके जो पेयर बना है उसी को बोला जाता है ऑक्टेट। इतनी बात समझ में आ गई। इसका मतलब हुआ कि इस नाइट्रोजन का यहां पे ऑक्टेट कंप्लीट है। क्या बोल रहा हूं मैं, ऑक्टेट कंप्लीट है। तो ये शब्द से आप परिचित हो चुके होंगे। चलिए जी नेक्स्ट पर आते हैं। लिखा गया है बी एच फोर नेगेटिव, तो पहले लिखिए बोरोन। बोरोन के किनारे किनारे बताओ कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो कहोगे सर यहां पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भैया? तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। और हाइड्रोजन कितने हैं लेकिन चार। अच्छा सर, चार इलेक्ट्रॉन है तो चार हाइड्रोजन है तो चार रख देते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने क्या किया, चार हाइड्रोजन ला करके रख दिया। अच्छा, यहाँ पे देखिएगा हाइड्रोजन जो हैं वो क्या करेंगे, वो इलेक्ट्रॉन देंगे। एक, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन ने दिया, यहाँ पे भी दिया, यहाँ पे भी दिया और यहाँ पे भी दिया। लेकिन एक बात देखो, इस बोरोन के पास अभी इलेक्ट्रॉन नहीं है कि उससे जुड़ पाए। बताओ वो इलेक्ट्रॉन कहां से आएगा? वो इलेक्ट्रॉन आएगा इस नेगेटिव चार्ज से। कहां से आएगा? इस नेगेटिव चार्ज से आएगा। जो यहां पे ये नेगेटिव चार्ज दिया गया है ये बताता है कि हमने जो है बोरोन को एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया है। जब मैं आपको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पढ़ा रहा था तब मैंने समझाया था कि जब इलेक्ट्रॉन लोगे तो उस पर क्या आता है, नेगेटिव चार्ज आता है। तो बोरोन ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन रिसीव किया। तो ये देखो भैया जो अभी मैंने बनाया है ये इलेक्ट्रॉन उसको बाहर से दिया है, और जब बाहर से मिलेगा तो अब देखो बोरोन के किनारे किनारे आपको कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। यहां पे देखो कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। यहां पे शायद अब आपको आठ इलेक्ट्रॉन दिख रहे होंगे, दो यहां पे हैं, दो यहां पे, दो यहां पे, दो यहां पे। तो इस तरीके से हमें दिखता है कि बोरोन का ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है। क्या हुआ है? बोरोन का ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है। अब आप बताइए यहां पे बॉन्ड पेयर कितने हैं, यहां पे कितने बॉन्ड बनेंगे? आप कहोगे सर चार बॉन्ड बनेंगे। बना के देख लो, ये रहा। यहां पे हो गया भैया बॉन्ड पेयर कितने, बॉन्ड पेयर हो गया चार। लोन पेयर कितने, क्या यहां पर कोई लोन पेयर है? मेरा जवाब होगा नहीं। यहां पे क्या कोई नेगेटिव चार्ज है? हाँ है। कहां रख रहे हैं? यहां पे। यहां पे लिखने का मतलब है कि हमने क्या किया, बोरोन को ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है ये दिया है। ये समझाने का एक तरीका है। I hope आपको समझ में आया हो। ये सारी चीजें आप नोट करते हुए चलेंगे। अब हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं एन एफ थ्री। क्या पढ़ना हमें? N F three. अब देखो एन एफ थ्री बनाना है तो यहीं पे चलते हैं, ज्यादा मेहनत करने की जरूरत हमें नहीं है। देखो जहां हाइड्रोजन लिखा है, जहां पे हाइड्रोजन लिखा है हम क्या करेंगे, वहां से हाइड्रोजन हटा देंगे। हम क्या करेंगे, वहां से हाइड्रोजन हटा देंगे। देखो भाई पहले नाइट्रोजन को देखो, नाइट्रोजन के बाहर कितने इलेक्ट्रॉन, टोटल पांच इलेक्ट्रॉन। तो दो हमने यहां पे रख दिया और यहां पे तीन इलेक्ट्रॉन रखा है। अब क्या करें, हाइड्रोजन को हटा करके फ्लोरीन लगा देंगे। क्या करेंगे, हाइड्रोजन को हटा करके यहां पे फ्लोरीन लगा देंगे। लगा दिया फ्लोरीन, यहां पे भी लगा दिया फ्लोरीन और यहां पे भी लगा दिया है एक फ्लोरीन। इतनी बात समझ में आ गई? जी सर समझ में आ गई। अब देखो फ्लोरीन ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया। ये वाला फ्लोरीन का है, ये वाला फ्लोरीन का है, ये वाला इलेक्ट्रॉन भी फ्लोरीन का है। अच्छा सर यहां पे देखिए, यहां पे आपको नाइट्रोजन के आसपास कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं? अरे यार टोटल उसके पांच खुद के और तीन फ्लोरीन आए, उन्होंने तीन दे दिए, तो इसका मतलब यहां पे भी नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। यहां पे भी नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। जहां पे आपको एक लोन पेयर दिख रहा है, क्या दिख रहा है यहां पे, एक ये देखिएगा लोन पेयर दिख रहा है, एक लोन पेयर ये कहां पे है, नाइट्रोजन के ऊपर है। क्या और लोन पेयर हैं?
हाँ है, लेकिन दिखाई नहीं दे रहे हैं। चलिए दिखाते हैं। ये जो फ्लोरीन है इसके पास क्या होगा, छह इलेक्ट्रॉन और होंगे। अरे टोटल सात होते हैं, एक इन्होंने शेयर किया, छह बचे हुए थे यहां रख दिया। यहां पे क्या बोलोगे, यहां पे भी आपको छह इलेक्ट्रॉन इस तरीके से बनाने होंगे। सेम कहानी यहां पे भी, सेम राम कहानी यहां पे भी लगाओ तो आप बताओ, आप बताओ कितने यहां पे कितने लोन पेयर हैं, कितने लोन पेयर। अब आपको भर भर के लोन पेयर दिखेंगे। कितने लोन पेयर है भैया, यहां पे एक जो है कहां पे, नाइट्रोजन पे, तो लिख दिया हमने एक कहां पे है, ये वाला जो है नाइट्रोजन पे है। अच्छा जी, बाकी देखो यहां पे दो, दो चार, दो छह, इसका मतलब यहां पे तीन पेयर हुए, तीन यहां, तीन यहां, तीन यहां, मतलब टोटल नाइन लोन पेयर्स होंगे। तो यहां पे लिखे जाएंगे नाइन लोन पेयर्स। ये किस पे हैं, ये हैं फ्लोरीन्स पे। तो total number of lone pairs in N F three is कितना, ऑप्शन में आएगा नीट वालों ध्यान से सुन लो, मेंस वालों के लिए बस दो सवाल एक साथ मिक्स करेगा आ जाएगा, और एडवांस वालों में तीन चार सवाल मिला देगा, वो एक क्वेश्चन बन जाएगा उनके लिए। सवाल यही होते हैं, कुछ नया नहीं होता। तो यहाँ पे आएगा लोन पेयर भैया दस। अच्छा जी, बॉन्ड पेयर कितने यहाँ पे, बॉन्ड कितने बने, एक दो तीन, तीन बॉन्ड पेयर। शायद आपको समझ में आया हो कि आप एन एफ थ्री को किस तरीके से लिखोगे। अब एक सवाल यहाँ पे मेंशन किया गया, सॉरी एक फैक्ट लिखा गया है कि fluorine and hydrogen can never act as central atom. Simple सी बात, अरे मेरे भाई, अच्छा उसमें कुछ ज्यादा दिमाग लगाना है क्या? नहीं लगाना है। सिंपल सी बात सोचो, अरे यार ये जो फ्लोरीन है इसको एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, अब एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए तो वो साइड एटम बनना पसंद करेगा, क्योंकि अगर वो बीच में आ गया तो उसको बहुत सारे बॉन्ड बनाने पड़ेंगे, और फ्लोरीन बहुत सारे बॉन्ड नहीं बना सकता, क्योंकि क्योंकि उसको एक ही इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। फिलहाल आप ऐसे समझिए कि उसको कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। इस वजह से फ्लोरीन हमेशा कहां रहेगा, साइड एटम रहेगा। और सिमिलरली हाइड्रोजन को भी एक इलेक्ट्रॉन होता है, एक की और जरूरत होती है ताकि वो जो है खुद को क्या बना ले, नियॉन जैसा इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन दिलवा दे। यही तो चाहत है इस हाइड्रोजन की, और ऐसा करने के लिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। इस वजह से हाइड्रोजन और फ्लोरीन कभी भी आपको सेंट्रल एटम नहीं दिखेंगे। इसका मतलब यह है कि कुछ भी दिया जाए ना, दिमाग कहां जाना चाहिए कि फ्लोरीन किनारे लगाऊंगा, हाइड्रोजन किनारे लगाऊंगा, इतनी लाइन फिक्स है। हाँ सर फिक्स है। अब अगर आपको ये लाइन पता है तो देखो कैसे बनाना आसान हो गया। एन एफ थ्री मैंने पढ़ा दिया, दोबारा बता देता हूं। अगर एन एफ थ्री दिखे क्या करोगे, नाइट्रोजन बीच में, आप क्या करो, एक एक बॉन्ड बना दो, फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन, बिना सोचे एक एक बॉन्ड बना दो, क्योंकि हाइड्रोजन और फ्लोरीन दोनों एक एक बॉन्ड बनाएंगे। तो ये हो गया इनका भैया मॉलिक्यूल। अगर हमें लोन पेयर ना दिखाना हो तो मॉलिक्यूल उनका ऐसा ही दिखेगा। अच्छा जी, अब आते हैं Octet Rule पे। Octet Rule में लिखा गया है कि the basic requirement being that each bonded Atom gets an octet of electrons. This rule is based on the chemical inertness of the noble gas. अरे सिंपल सी कहानी है, ये कहना ये चाहते हैं कि हर मॉलिक्यूल खुद का ऑक्टेट कंप्लीट करना चाहता है, क्योंकि उसको लगता है कि अगर वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन गेन कर लेगा तो उसको नेचर में और झगड़ा मार नहीं करना पड़ेगा, मतलब बहुत ज्यादा रिएक्टिव फॉर्म में नहीं रहना होगा, क्योंकि हर आदमी खुद को स्टेबल करना चाहता है। और ये बेसिस था किसका? Octet Rule का। अच्छा सर, यहां पे देखो कुछ मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं, इन मॉलिक्यूल्स का हमें स्ट्रक्चर बनाना है। अब मैं आपको डायरेक्ट स्ट्रक्चर प्रेडिक्ट करना सिखाऊंगा। इस पहले वाले पर थोड़ी देर बाद लौटेंगे, इस पे थोड़ी देर बाद लौटेंगे, बाकियों को पहले देख लेते हैं। लिखा है सी ओ थ्री टू नेगेटिव। क्या करना है? कार्बन को सेंटर में ले लो। कार्बन को सेंटर में लिया, क्यों लिया? क्योंकि कम नंबर में था। ऑक्सीजन को इसके किनारे लगाओ। कितने ऑक्सीजन है भैया? तीन। अच्छा सर, तीन ऑक्सीजन इस तरीके से लगा दिया सर, लगा दिया। अब क्या करो, एक एक बॉन्ड बना दो, एक एक बॉन्ड बना दो, एक एक बॉन्ड बना दो। ये बात समझ में आ गई? अरे यार कम से कम एक बॉन्ड से तो जुड़ा ही होगा। अगर इनके जुड़ना है, इनसे गठबंधन करना है तो एक इलेक्ट्रॉन शेयर करोगे तभी तो जुड़ोगे, तो कम से कम एक बॉन्ड होगा, इसमें कोई तकलीफ नहीं है। अब ध्यान जाना चाहिए इस टू नेगेटिव पर। किस पर जाना चाहिए? इस टू नेगेटिव पर। अगर यहां पे टू नेगेटिव लिखा है मतलब हमें क्या करना है, दो इलेक्ट्रॉन बढ़ाना है। लेकिन अब की बार का जो ये दो इलेक्ट्रॉन है या दो नेगेटिव चार्ज है, वो आप क्या करिएगा, ऑक्सीजन को दीजिएगा। किसको दीजिएगा? ऑक्सीजन को। ध्यान रख लीजिए, किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर, चाहे ये हो, चाहे ये हो, चाहे ये हो, चाहे ये हो, चाहे ये वाला हो जहां पे आप नेगेटिव देख रहे हो, अगर वहां ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो ये नेगेटिव चार्ज उस ऑक्सीजन के पास जाना चाहिए। बोलो समझ में आया क्या? हाँ सर जाना चाहिए, मान लिया। चलिए जी बना लेते हैं। एक इलेक्ट्रॉन ये वाला जो मैं बना रहा हूं अभी ग्रीन कलर से, ये वाला आया कहां से है? इस टू नेगेटिव चार्ज की वजह से आया है। तो एक मैंने यहां दिखाया, एक मैंने यहां दिखाया। ये कहने का मतलब था नेगेटिव चार्ज वाले का। अच्छा अब क्या करना है भाई, अब देखो इस वाले ऑक्सीजन के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? टोटल छह। छह में से एक तो शेयर कर दिया उसने, तभी तो बॉन्ड बनाया होगा भाई। बाकी कितने बच गए? पांच। तो हो गया भैया, देखो यहां पे इसके हो गए दो, दो चार, एक पांच, पांच एक छह, ये छह हो गए ऑक्सीजन के किनारे। ठीक, अब एक बात बताओ, इस वाले ऑक्सीजन के किनारे कितने होंगे? इसी तरीके से कितने होंगे? छह होंगे। तो एक तो शेयर किया, ग्रीन वाले को भी छोड़ो, ग्रीन वाले पे चर्चा मत करना अभी। अभी देखो क्या करना है, क्या व्हाइट कलर से जो भी मैं बना रहा हूं वो आपको छह इलेक्ट्रॉन समझ में आ रहे हैं, कहां से आए? अरे ऑक्सीजन के वैलेंस सेल में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, वही मैं दिखा रहा हूं। यहां पे भी आप क्या करिए, एक तो शेयर कर दिया, ठीक, बाकी क्या किया, बाकी रखा हुआ है अपने पास में, एक दो तीन चार पांच और ये रहा छह, ये हमने बना दिया। यहां पे भी सिक्स इलेक्ट्रॉन है, सिक्स इलेक्ट्रॉन, यहां पे सिक्स इलेक्ट्रॉन। अभी मैं सिर्फ व्हाइट कलर वाले की बात कर रहा हूं, अब देखो यहां पे ये वाला जब आ गया इलेक्ट्रॉन, तो अब कितने इलेक्ट्रॉन हैं इस ऑक्सीजन के किनारे टोटल, इसको पता करने के लिए पहले ही देखो इस बॉन्ड वाले में कार्बन ने भी तो एक दिया होगा, किसने दिया होगा? कार्बन ने भी एक इलेक्ट्रॉन दिया होगा। तो कार्बन ने जो इलेक्ट्रॉन दिया उसको मैं यहां मान ले रहा हूं, ये जो है कार्बन ने दिया हुआ है। यहां वाले बॉन्ड में ये वाला कार्बन ने दिया है, यहां वाले इलेक्ट्रॉन में यहां पे भी एक कार्बन ने दिया, और एक इलेक्ट्रॉन अभी कार्बन का बचा है, क्योंकि कार्बन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? टोटल चार हैं, तो तीन बॉन्ड में गए, एक यहां पे बचा हुआ है। इतनी बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई। अब आइए इस वाले ऑक्सीजन पे, इस वाले ऑक्सीजन में टोटल खुद के छह, एक दो तीन चार पांच छह, और ये ग्रीन वाला मिला लिया हो गया सात, सात यहां पे हो गया, और ये वाला मिला लिया तो हो गया आठ। इसका मतलब यहां पे ऑक्सीजन का अभी फिलहाल ऑक्टेट कंप्लीट दिख रहा है। कोई समस्या है क्या? नहीं होगी। यहां पे समझ में आ गया। अब यहां पे आओ, यहां पे गिनो, यहां पे देखो छह तो इसके व्हाइट वाले, एक ग्रीन वाला मतलब ये नेगेटिव चार्ज वाला सात, और ये वाला हो गया आठ। यहां पे भी इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट है, इनको कोई दिक्कत नहीं हुई। अब आओ ऑक्सीजन पे, ऑक्सीजन के पास देखो कितने थे, छह, और एक ये कार्बन वाला सात, अभी सात ही हुआ है, और आठ करने के लिए हम क्या करेंगे बताओ? आठ करने के लिए ये जो इलेक्ट्रॉन हम यहां पे दिखा रहे हैं उसको हम क्या करेंगे, यहां दिखाएंगे। अब फिर बाद में उसको शेयर करा देंगे। अगर हम यहां पे शेयर कराएंगे तो यहां पे बॉन्ड बनेगा, क्या होगा, इनके बीच में बॉन्ड बनेगा। और जैसे ही ये बॉन्ड बना, अब देखो ऑक्सीजन के किनारे टोटल छह, व्हाइट वाले देखो छह, यहां पे छह दिख रहे होंगे, और कार्बन वाला ये दो मिला लो तो आठ, तो यहां पे भी ऑक्टेट हो गया, यहां पे भी ऑक्टेट, यहां पे भी। अब देखो कार्बन के पास भी ऑक्टेट कंप्लीट होगा। अरे भाई कार्बन के किनारे वाले ये चार, और इस बॉन्ड का एक, इस बॉन्ड का एक, इस बॉन्ड का दो, तो हो गया यहाँ पे चार बाहर से चार उसके खुद के, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया इस वाले कार्बन का। तो ये जो चीज दिख रही है, जो शकल दिख रही है, इसको बोला जाता है Lewis dot structure of carbonate. क्या बोला जाता है? Lewis dot structure of carbonate. और इसको लिखने का एक बेहतर खूबसूरत तरीका अब हम बनाते हैं। हम लिखेंगे कार्बन, फिर लिखेंगे ऑक्सीजन, हम यहाँ पे बीच में लगाएंगे डबल बॉन्ड। क्या लगाएंगे? बीच में डबल बॉन्ड। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक लाइन बना करके ऑक्सीजन, एक लाइन बना करके ऑक्सीजन। और ये वैलेंसी या ये इलेक्ट्रॉन दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, इस पर एक नेगेटिव चार्ज बना देंगे। क्या करेंगे? एक नेगेटिव चार्ज बना देंगे। तो इस समय जो चीज दिख रही है यही चीज है भैया, ये या ये बोलो, इसी को मैंने इस तरीके से बॉन्ड के फॉर्म में लिख दिया है, बस मैंने लोन पेयर्स को नहीं दिखाया है। क्या किया है? लोन पेयर्स को यहां पे नहीं दिखाया। तो जो अभी शकल दिख रही है, क्या आप वो डायरेक्टली बना पाएंगे? जवाब होगा हाँ। आपको बना के दिखाता हूं, बना के दिखाता हूं। मॉलिक्यूल देखो, मॉलिक्यूल में क्या है? सेंट्रल एटम कार्बन, और कार्बन के किनारे किनारे ऑक्सीजन, तो भैया हमने लिख दिया ऑक्सीजन।
क्या लिखा? ऑक्सीजन। अब लिखा है टू नेगेटिव, एक एक नेगेटिव डिवाइड कर दो, एक इधर और एक इधर, ठीक। और ये नेगेटिव पाते ही ये मान लेना कि ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट है। ये नेगेटिव पाते ही क्या हो जाएगा, यहां पे वैलेंसी कंप्लीट है, सॉरी ऑक्टेट कंप्लीट है। और ऐसा होते ही क्या करना है आपको, यहां पे सिर्फ एक बॉन्ड बनाना है, यहां पे सिर्फ एक बॉन्ड बनाना है। यार जनरली ऑक्सीजन को कितने बनाने चाहिए, दो बॉन्ड बनाने चाहिए। क्यों? क्योंकि उसके पास टोटल छह होते हैं और अगर छह हैं और सामने से दो और मिल जाएं तो आठ हो जाएंगे। इस वजह से ऑक्सीजन की टेंडेंसी है कि वो दो बॉन्ड बनाएगा, लेकिन अगर ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है तो वो सिर्फ एक बॉन्ड बनाएगा। तो यहां पे नेगेटिव था, एक बनाया। अब ये देखो न्यूट्रल है तो यहां पे आपको क्या करना है, डबल बॉन्ड बना देना है। तो इस तरीके से ये बन जाएगा कार्बोनेट का स्ट्रक्चर। I hope आपको समझ में आया हो। अब हम डायरेक्टली पढ़ेंगे फॉस्फेट का स्ट्रक्चर। क्या पढ़ेंगे? फॉस्फेट का स्ट्रक्चर। अब देखिए इसको कैसे बनाएंगे, इसको नोट कर लिया करिए तुरंत ही। देखो भैया फॉस्फेट के लिए हमें क्या करना है, फॉस्फेट के लिए बनाना है फॉस्फोरस, ठीक। ऑक्सीजन कितने? चार, चार ऑक्सीजन इसके किनारे लाओ, एक दो तीन चार। बोलो समझ में आया? चार ऑक्सीजन ला दिया। नेगेटिव चार्ज कितने? तीन। तीन नेगेटिव चार्ज मतलब क्या हुआ, ऑक्सीजन पे तीन नेगेटिव इस तरीके से बनाना। क्या करना है, इस तरीके से आपको नेगेटिव बना देना, बना दिया नेगेटिव। अब जिन्होंने नेगेटिव बनाया वो सिर्फ एक बॉन्ड बनाएंगे। अच्छा वो क्या करेंगे, वो सिर्फ एक बॉन्ड बनाएंगे। उन्होंने क्या किया, सिर्फ एक बॉन्ड इस तरीके से बना लिया। और जिन पर कोई चार्ज नहीं है वो भैया कितने बनाएंगे, वो दो बनाएंगे, तभी जाकर के ऑक्सीजन की वैलेंसी पूरी होगी। तो इस तरीके से हमने जो अभी स्ट्रक्चर बनाया है ये है P O four three negative, जिसको कि मैंने बिन पढ़ाते हुए, बेसिक इनऑर्गेनिक नॉमेनक्लेचर पढ़ाते हुए मैंने ये बताया था कि इसका नाम होता है फॉस्फेट आयन। क्या नाम होता है? Phosphate ion. I hope आपको समझ में आया हो कि फॉस्फेट आयन की शकल किस तरीके की होगी। अब जिन्होंने तेरे बिन फिल्म नहीं देखी होगी, वो लेक्चर नहीं सुना होगा, करीब ढाई घंटे का होगा, तो मेरे भाई अगर आपने नहीं सुना होगा तो आपको तकलीफ हो रही होगी, तो जाइए पहले तेरे बिन देख करके आइए, ठीक है। इसके जस्ट पहले वाला लेक्चर है। नेक्स्ट पे आते हैं, नाम दिया सल्फेट। इसका नाम क्या है भैया? इसका नाम है सल्फेट। वहां पे मैंने मेहनत इसी वजह से की थी ताकि नेक्स्ट चैप्टर में चलते वक्त मैं बाकी नाम ले ले करके पुकारूंगा किसको, इन मॉलिक्यूल्स को। अच्छा जी, यहां पे स्ट्रक्चर बनाना हुआ, कैसे बनाओगे बताओ? यहां पे बीच में क्या रखोगे, सल्फर रख दिया। किनारे किनारे कितने ऑक्सीजन, चार, चार ऑक्सीजन रख दिया भाई, एक दो तीन चार। नेगेटिव चार्ज कितने, दो, दो नेगेटिव चार्ज मतलब क्या हुआ, एक यहां बना दो एक यहां। और जिन्होंने नेगेटिव चार्ज बनाए उनके सिर्फ एक एक बॉन्ड बनाओ, जिन्होंने नेगेटिव चार्ज बनाए उनके एक एक बॉन्ड, और जिन्होंने नहीं बनाए उनके डबल बॉन्ड, उनके क्या, उनके डबल बॉन्ड। इसमें कोई समस्या नहीं है। यहां पे हमने क्या किया, कुछ इस तरीके से बना दिया। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, ये है हमारे सल्फेट का सकल सूरत और स्ट्रक्चर। आई होप समझ में आया हो। यहाँ पे भी क्या बनाया था मैंने, अगर आपने नोट नहीं किया हो तो नोट कर लीजिए। कुछ इस तरीके की शकल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। यहाँ सी ओ थ्री टू नेगेटिव को हम क्या बोलते थे? कार्बोनेट आयन बोलते थे। जिन्होंने तेरे बिन फिल्म देखी होगी उनको जरूर समझ में आया होगा कि ये कार्बोनेट कैसे बनाया गया। नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट क्या लिखा गया? NO2 नेगेटिव। क्या NO2 नेगेटिव? तो देखो भैया बनाना हो, बीच में नाइट्रोजन, किनारे किनारे दो ऑक्सीजन, कितने? दो ऑक्सीजन बना दिया। दो ऑक्सीजन बनाने के बाद एक नेगेटिव दिया हुआ है, इसका मतलब हमें एक पर नेगेटिव इस तरीके से दिखाना है। और जिन्होंने एक नेगेटिव चार्ज बना लिया उसके एक बॉन्ड बन गए समझ लो, तो एक ही बचा है, एक और बना दो। और जो न्यूट्रल लोग हैं, जो न्यूट्रल लोग हैं उनको क्या करो, दो बॉन्ड से इस तरीके से जोड़ दो। तो अभी जो शक्ल दिखाई दे रही है आपको वो है NO2 नेगेटिव का स्ट्रक्चर। मैंने यहाँ पे लोन पेयर्स नहीं बनाए हैं, बहुत ही क्लियर लाइन बोल रहा हूं, यहाँ पे मैं सिर्फ बॉन्ड स्ट्रक्चर्स बना रहा हूं। अगला है SO3। क्या SO3? तो भैया बीच में क्या? सल्फर, किनारे ऑक्सीजन। कोई नेगेटिव चार्ज है क्या? यहां पे कोई नेगेटिव चार्ज आपको दिखाई दे रहा है? कोई नेगेटिव चार्ज नहीं है। और अगर यहां पे कोई नेगेटिव चार्ज नहीं है तो इसका यह मतलब होता है कि इन सबको दो दो बॉन्ड बनाना है। कितने? इन सबको दो दो बॉन्ड बनाना है। तो इस तरीके से आप दो दो बॉन्ड बना दीजिए। तो SO3 की जो शकल होगी, जो सूरत होगी, वो कुछ इस तरीके की दिखाई देगी। नेक्स्ट वन इज SO2। बड़ा ही आसान है। SO2 अगर बनाना है तो इसमें से क्या करो, एक को हटा दो। ये जो बना, जो सकल सूरत आपको दिखी, इसी को बोलेंगे SO2। लेकिन मैं आपसे अब एक सवाल करना चाहूंगा कि आप यहां पे मुझे number of lone pair, bond pair सब बताओ। क्या बोला मैंने? यहां पे अब आप मुझे लोन पेयर भी समझाओ और क्या बताओ, बॉन्ड पेयर भी समझाओ। बताओ भैया कैसे बताओगे? अरे यार सल्फर के बाहर कितने इलेक्ट्रॉन? सल्फर के बाहर 6 इलेक्ट्रॉन, ये ऑक्सीजन की फैमिली का है, तो निश्चित रूप से यहां पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से आपको 6 इलेक्ट्रॉन्स मिल जाएंगे। और अगर 6 इलेक्ट्रॉन्स होंगे मेरे भाई तो 6 में से चार्ज ने क्या किया, 6 में से जो 4 इलेक्ट्रॉन होंगे, 4 इलेक्ट्रॉन होंगे, उन्होंने तो यहां बॉन्ड बना दिया। देखो ये सल्फर वाले इलेक्ट्रॉन मैं दिखा रहा हूं, इस समय मैंने सल्फर के 4 इलेक्ट्रॉन दिखाए हुए हैं, लेकिन 2 इलेक्ट्रॉन बच गए। क्या हुए? सल्फर पर 2 इलेक्ट्रॉन इस तरीके से बच जाएंगे, क्योंकि टोटल तो 6 थे। अच्छा जी, अब इस वाले ऑक्सीजन पे आओ, इस वाले ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन टोटल यहां पे होंगे भैया? 6 इलेक्ट्रॉन। 2 चले गए बॉन्ड बनाने में, 2 चले गए बॉन्ड बनाने में, बाकी यहां पर ये दिख रहे होंगे। सिमिलरली यहां पे आपको क्या करना है, बॉन्ड बनाना है और 2 लोन पेयर दिखा देना है। कोई समस्या है क्या? नहीं होनी चाहिए। आई होप आपको मजा आ रहा होगा कि हमने किस तरीके से सारी कैलकुलेशन आसानी से कर ली है। यहां पे बताओ लोन पेयर कितने, तो बोलोगे सल्फर पर 1 लोन पेयर है ये, ये देखो ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर तो एक पे हो गया, दो लोन पेयर यहाँ पे हो गया। मतलब कि टोटल यहाँ पे अगर लोन पेयर बोला जाए, टोटल यहाँ पे लोन पेयर बोला जाए तो हो जाएगा पांच लोन पेयर। कितने? अरे एक दो तीन चार पांच लोन पेयर, जिसमें से एक सल्फर पे है और चार जो है ऑक्सीजन के ऊपर हैं। बॉन्ड पेयर कितने हैं? चार बॉन्ड पेयर है। क्या बोल रहा हूं मैं? यहाँ पे चार बॉन्ड पेयर है भाई, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, इस वजह से बोला जाएगा यहाँ पे चार बॉन्ड पेयर हैं। क्या समझने में कोई समस्या हुई है? जवाब आपका नहीं होने वाला है। अगला देखता हूं, लिखा गया है R C O O negative. इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं, अगर इसको इस तरीके से लिखा होता C S three C double bond O negative, तो इसको बोलते हैं एसिटेट आयन। क्या बोलते हैं? Acetate ion. और इसके बारे में तेरे बिन के अंदर मैंने पढ़ाया था कि क्या होता है ये, ये होता है एसिटेट आयन। और यहाँ पे हम देखो क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखना। इसका तो वैसे मैंने स्ट्रक्चर ही बना दिया, कोई बात नहीं। अगर यहाँ पे इस तरीके से लिखा होता, ध्यान दीजिएगा, अगर लिखा होता C S three C S three C O O negative, तो आप उसको इस तरीके से बनाते। अगर ऐसा लिखा होता तो ऐसा बनाते। अब इसी सी एस थ्री की जगह पर यहाँ पे आर लिख दिया है तो यहाँ पे आप आर लिख सकते हो। ठीक है, I hope आपको समझ में आया हो। अरे यार ये नेगेटिव चार्ज कहाँ गया? ऑक्सीजन के ऊपर गया। तो आप इस तरीके से बॉन्ड का बनाना समझ चुके होंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्या है भाई? लिमिटेशंस ऑफ Octet Rule. ये जो हमने कहा कि जो हमारे एटम्स हैं उनकी कोशिश है कि वो अपना ऑक्टेट भर लें, वो खुद को इनर्ट कर लें। ये किसकी कोशिश है? ये है एटम्स की कोशिश। ये एकदम शुरुआत में कहा गया था, एकदम शुरुआत में कहा गया था, और उस समय के लिए ये रूल भी बहुत बड़ी चीज थी। लेकिन आगे बहुत सारे कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे जिन्होंने धज्जियां उड़ा रखी हैं इन सारे लोगों के। और आगे जब हम पढ़ें, नेक्स्ट पे जाएं, उससे पहले इनके लिमिटेशंस देख लें। लिमिटेशंस ऑफ Octet Rule, पहली बात तो ये, आठ इलेक्ट्रॉन बाहर कब आते हैं? जब हम नियॉन की बात करते हैं। इनर्ट वाली कंडीशन कहां पे दिखती है? हमें दिखती है नियॉन के केस में, और यहीं पे हमें आठ इलेक्ट्रॉन महसूस होते हैं, दिखते हैं। देखो भैया वन एस टू, दूसरा लिखा जाता है टू एस टू, यहाँ पे होता है टू पी सिक्स। तो ये जो आपको दिख रहा है ना, ये, ये आठ इलेक्ट्रॉन जो अभी आप देख रहे हो, इसी को देख करके ये बोला गया कि ये लगता है जितने लोग हैं यहाँ पे दिख रहे हैं, ये लोग, ये जो एटम्स दिख रहे हैं, जब ये बॉन्ड बनाने जाते हैं तो इनकी कोशिश होती है कि वो अपने बाहर आठ ही इलेक्ट्रॉन रखें। कितने? आठ ही इलेक्ट्रॉन रखें। अच्छा जी, लेकिन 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 ध्यान से सुनना, लेकिन इसी फैमिली में आगे चल के नियॉन के नीचे आता है, क्या आता है भैया? एक्स ई आता है, जेनॉन आता है। और अब बाद में ये देखा गया कि ये जो जेनॉन है ना, ये जेनॉन खुद क्या करने लग गए? बॉन्ड बनाने लग गए। या क्या करने लग गए? खुद बॉन्ड बनाने लग गए, रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने लग गए। ओ भाई भाई, इसका आधार क्या था? इनर्टनेस ऑफ इनर्ट गैस था। तो Octet Rule के हिसाब से जेनॉन को रिएक्शन नहीं करना चाहिए था, क्योंकि इसके बाहर आठ इलेक्ट्रॉन थे, उसको बॉन्ड नहीं बनाना चाहिए था। लेकिन ये भाई साहब क्या करते हैं? बनाते हैं। अब एक बात देखो, बड़ी बढ़िया आयरनी यहाँ पे दिख रही है कि जो हमारा आधार था वही खिसक गया। इसी को बोलते हैं जमीन का खिसक जाना। तो ये भैया Octet Rule जिस जमीन पे खड़ा था वही भग गया, जमीन ही भग गया। क्यों? क्योंकि उसने कहा यार जेनॉन रिएक्शन नहीं करेगा, लेकिन वो कर गया। वो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स बना रहा है जो कि आप आगे पढ़ने वाले हो। ठीक है, तो ये बात समझ में आ गई। मेनली कहाँ लगता है, लेकिन कहाँ पे लग सकता है ये? मेनली लग सकता है सेकंड पीरियड एलिमेंट में। ये रूल जो है मेनली कहाँ लगता है भैया? सेकंड पीरियड एलिमेंट में लगता है। तो इसमें कोई कठिनाई नहीं है। सेकंड पीरियड एलिमेंट में क्यों लगता है? क्योंकि ये सारे लोग कैसा बनना चाहते हैं? नियॉन जैसा बनना चाहते हैं। सिर्फ इसी वजह से यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि ये सेकंड पीरियड एलिमेंट के लिए वैलिड है। अच्छा जी, अब आपको ना कुछ नए टर्म्स क्लास में पढ़ाए गए होंगे। अगर आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा चिंता की कोई बात नहीं, मैं हर एक चीज एक्सप्लेन करूंगा, हर एक जो शब्द नया होगा वो आपके लिए नया नहीं छोड़ूंगा। ठीक है, आप तक के लिए अगर कोई चीज नहीं रही होगी यहां पर लिखी हुई तो आपके लिए नई नहीं होगी। लिखा गया है इनकम्प्लीट ऑक्टेट, सिंपल सी बात, ऐसा जिसका ऑक्टेट कंप्लीट ना हुआ हो, जिसके बाहर आठ इलेक्ट्रॉन ना हो, उसी को इनकम्प्लीट ऑक्टेट बोलते हैं। देख लो L I C L, lithium के बाहर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। अरे भाई यहाँ पे क्या लिखा जाता है? एस वन लिखा जाता है। अगर यहाँ पे टू एस वन लिखा गया इसका मतलब है कि इसके वैलेंस सेल में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, तो वही एक इलेक्ट्रॉन मैंने यहाँ पे बना दिया। अब इसके साथ हमें क्या जोड़ना है? क्लोरीन जोड़ना है। क्लोरीन के बाहर कितने इलेक्ट्रॉन है? सात। तो यहाँ पे क्या होगा? तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा छह मैंने यहाँ बना दिया, एक मैं यहाँ बना दे रहा हूं। तो इस तरीके से क्लोरीन के सात इलेक्ट्रॉन हुए, एल आई के कितने हो गए? एक हो गए। अब देखो भैया एल आई के बाहर टोटल कितने इलेक्ट्रॉन अभी दिख रहे हैं आपको? दो इलेक्ट्रॉन। शेयरिंग वाले दो, यही तो हुए भाई, एक इसमें लिथियम का था, एक क्लोरीन का। इसका मतलब क्या हुआ कि जो लिथियम है उसके बाहर मैक्सिमम आपको यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। अगर यहाँ पे सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन हैं तो क्या इनका ऑक्टेट कंप्लीट हुआ? जवाब है नहीं, क्योंकि ऑक्टेट के लिए क्या होना चाहिए? ऑक्टेट के लिए आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन गेन होना चाहिए, जो कि क्या होता है? Two S two, two P, two P six होता है। Two S two, two P six होता है। तभी वहां पे बोला जाता है कि यहां पे वैलेंस सेल के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। लेकिन यहां पे आठ इलेक्ट्रॉन दिख रहा है क्या? सिर्फ दो दिख रहा है। अगर दो है इसका मतलब ये इनकम्प्लीट ऑक्टेट है, यहां पे ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हो रहा है। इतनी बात समझ में आई। अगला देखेंगे बी एस थ्री। वैसे मैंने बी एस थ्री के बारे में अच्छे से समझा दिया, लेकिन दोबारा बता देता हूं। बोरोन है, बोरोन के किनारे तीन हाइड्रोजन लगाना है और हाइड्रोजन जो है क्या करते हैं, एक बॉन्ड बनाते हैं, तो वो इस तरीके से एक एक बॉन्ड बना लेंगे। अब इस बोरोन के किनारे आप बताओ टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने प्रेजेंट हैं, तो शायद इसका जवाब होगा कि यहाँ पे टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। कहाँ है वो सिक्स इलेक्ट्रॉन्स? दो यहाँ पे हैं इनके बीच में, दो यहाँ पे हैं और दो यहाँ पे हैं, तो टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं बोरोन के किनारे। मतलब ये कि भैया ये आठ इलेक्ट्रॉन तो नहीं है, कुल मिला के कहना ये है, ये उससे कम है, तो भैया ये रहा इनकम्प्लीट ऑक्टेट। कहां पे? बोरोन के केस में। आई होप आपको समझ में आया हो कि बी एस थ्री जो है एक ऐसा मॉलिक्यूल है जहां पे हमें इनकम्प्लीट ऑक्टेट देखने को मिलता है। नेक्स्ट है ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स। ऐसे मॉलिक्यूल्स जहां पर ऑड इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हों उनको हम ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स कहते हैं। अब अगर मैं आपसे एक सवाल पूछ दूं कि आप बताओ जो ये ऑड मॉलिक्यूल्स होने वाले हैं, सॉरी जो ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स होने वाले हैं, क्या ये ऑक्टेट कंप्लीट करेंगे? क्या यहां पे ऑक्टेट कंप्लीट होगा? आपका जवाब जो है तुरंत ना होना चाहिए, क्योंकि ऑक्टेट का मतलब होता है एट, और एट क्या है? एक इवन नंबर है। और अगर वैलेंस सेल में ये इवन नंबर एट प्रेजेंट है तभी बोला जाएगा कि वो ऑक्टेट है, वहां पे ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। लेकिन यहां वाला ऐसा मॉलिक्यूल पे चर्चा होने वाली है जहां में ऑड इलेक्ट्रॉन्स मतलब एट नहीं होंगे, चाहे सात होंगे चाहे नौ होंगे या तीन होंगे, ऐसे इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो उनको क्या बोलेंगे? ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स बोलेंगे। इसका मतलब ये वाला पोर्शन भी क्या कर रहा है? Octet Rule को फॉलो नहीं कर रहा है। तो चलिए बना के देखते हैं। लिखा गया है एन ओ, क्या लिखा गया है? एन ओ। देखिएगा एन ओ के केस में, एन ओ के केस में नाइट्रोजन के ऊपर टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? पांच होते हैं क्या? हाँ सर पांच होते हैं। तो दो मैंने यहां रख दिया, दो यहां रख दिया, एक इलेक्ट्रॉन मैंने यहां बना दिया। अब ऑक्सीजन के केस में बताइए, इस ऑक्सीजन में बाहर कितने होते हैं? छह होते हैं। दो मैंने यहां बनाया, दो यहां पे, दो यहां पे, तो ये हमने ऑक्सीजन के किनारे के छह इलेक्ट्रॉन बना दिए जी, बना दिए। अब हम क्या करें, इनके बीच में दो बॉन्ड बना देते हैं, और ऐसा बनाने पर क्या होगा, नाइट्रोजन का पेट तो भर जाएगा। नाइट्रोजन का पेट क्या होगा? भर जाएगा, क्योंकि इसके आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए। अरे छह उसके और ये दो दो और किसके? नाइट्रोजन वाले, तो ये जुड़ के हो गए आठ। इनका पेट भर गया लेकिन इनका नहीं भरा। इनके पास कितने हैं देखो, दो ये हो गए ऑक्सीजन वाले जो शेयर हुए थे और पांच इसके। यहां पर तो टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स ही हुए, और ये सेवन एक ऑड नंबर है, इस वजह से बोला जाएगा कि जो ये एन ओ आप देख रहे हो वहां पे ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। और ये ऑडनेस जो आ रही है, मतलब ऑड इलेक्ट्रॉन का जो कैरेक्टर आ रहा है वो इस इलेक्ट्रॉन की वजह से आ रहा है। अगर ये पेयर हो जाता तो ये ऑड ना होते, क्योंकि बाकी देखो क्या है, बाकी पेयर्ड हमें दिख रहे हैं। I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट है एन ओ टू, नेक्स्ट है N O two. N O two molecule को समझने के लिए आपको यहीं पे मैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी समझा दूंगा। देखिएगा एन ओ टू क्या करना है, एन ओ बनाना है और एक यहाँ पे ऑक्सीजन बनाना है। इस तरीके से हमने नाइट्रोजन किनारे दो बॉन्ड, सॉरी दो ऑक्सीजन लगा दिए। मैंने पीछे बताया था कि आपको क्या करना है, दो दो बॉन्ड बनाना है। क्या करना है, दो दो बॉन्ड बनाना है। पहले मैं जिनने जो बनाया था, पहले मैंने जो बताया था वो मैं आपको बता रहा हूं। इस तरीके से अगर आप बनाओगे तो आप बताओ नाइट्रोजन के बाहर कितने होते हैं, टोटल पांच होते हैं। अच्छा जी, अगर पांच होते हैं तो यहां पे देखो चार तो चले गए, यहां पे चार कहां चले गए, चार चले गए यहां पे, एक यहां पे, एक यहां पे, एक यहाँ और एक यहाँ, चार यहाँ चले गए और एक ये नाइट्रोजन पे बच गया, ठीक है। लेकिन एक बात समझो, नाइट्रोजन के बाहर अभी आपको कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, तो शायद अब आपका जवाब हो जाएगा कि सर यहाँ पे तो आठ से ज्यादा हो गए, जबकि सेकंड पीरियड एलिमेंट में मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, आठ हो सकते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ थोड़ा गजब ढाया गया भाई, यहाँ पे थोड़ा सा क्या हो गया, ज्यादा इलेक्ट्रॉन दिख रहा है। इस ऑक्सीजन का क्या, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, इस वाले ऑक्सीजन का भी दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे। अब एक बात देखो, इस नाइट्रोजन के किनारे किनारे इलेक्ट्रॉन कितने हैं, इतने इलेक्ट्रॉन हुए ना भाई, गिनो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ओ भाई भाई यहाँ पे नाइन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। नाइन इलेक्ट्रॉन्स पॉसिबल नहीं है सेकंड पीरियड एलिमेंट के वैलेंस सेल के लिए, सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम जो जा सकता है वो आठ हो सकता है। इसका मतलब हमारे इस सकल सूरत में कोई कमी है और उस कमी को दूर करने के लिए एक नई संकल्पना प्रस्तुत की गई, एक नई चीज दी गई आपके सामने। वो क्या थी? वो था कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने का कॉन्सेप्ट। क्या कहता है वो देखना। ये है नाइट्रोजन, हमारे पास क्या है, पांच इलेक्ट्रॉन, एक मैंने यहां रखा, दो मैंने यहां रख दिया, ठीक है। यहां पे हमारे पास ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने, छह, वो भी बना लो भाई, ये रहे उनके छह इलेक्ट्रॉन। इसमें कोई समस्या है? नहीं है। अब यहां पे देखो, सामने बनाया मैंने एक दूसरा ऑक्सीजन, इनके पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन, सर यहां पे भी छह इलेक्ट्रॉन है। क्या हमारे पास कोई ऐसा तरीका है, ध्यान से सुनना, क्या हमारे पास कोई ऐसा तरीका है, क्या हमारे पास ऐसा कोई तरीका है जिसको लगा करके मैं इसका सही स्ट्रक्चर बनाऊं और इस नाइट्रोजन के बाहर जो है आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन ना आए। आठ से ज्यादा आ गया तो भैया मॉलिक्यूल ही गलत बन गया, क्योंकि सेकंड पीरियड एलिमेंट में मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं वैलेंस सेल के अंदर। अब सेल के अंदर जितने पॉसिबल हैं वही तो बॉन्ड बना सकते हैं, मैक्सिमम उतने ही हो सकते हैं। ओके भैया, तो देखो क्या करना है, ध्यान सुनना क्या करना है। पहले एक के साथ बातचीत करो, जैसा आपने एनओ को बनाया था वैसा ही इधर भी बना दो, मतलब कि यहां पे क्या करो, दो बॉन्ड बना दो। कोई समस्या, एनओ की तरह हमने यहां पे बना दिया। अब देखो इनको कैसे कनेक्ट करोगे। यहां पर इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया है, ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट है, और अभी नाइट्रोजन के पास देखो कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार यहां से, दो बॉन्ड थे, चार इलेक्ट्रॉन, ये चार दो छह एक सात, सात इलेक्ट्रॉन हो गए। अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसके बॉन्ड, बॉन्ड बना दिए और ये दोनों इलेक्ट्रॉन ने अगर यहां पे बॉन्ड बना दिया दो, तो यहां पे हो जाएगा नौ इलेक्ट्रॉन। इससे बचने के लिए एक तरीका है कि क्या करो, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठा करके किसको दे दो, ऑक्सीजन को दे दो। क्या बोला मैंने, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठा करके ऑक्सीजन को दे दो। ऐसा करने पर, दोबारा सुनेंगे, ऐसा करने पर होगा क्या, इस नाइट्रोजन के बाहर जो है अब नाइन इलेक्ट्रॉन्स भी नहीं होंगे और हमारा काम भी बन गया। इस समय जो ये इलेक्ट्रॉन देख रहे हो, इस समय जो आप ये ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन देख रहे हो, इस तरीके से इसी को बोला जाता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ध्यान दीजिएगा, इसको क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्या बोलते हैं इसको? हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलते हैं। तो ये रहा कोऑर्डिनेट बॉन्ड का कॉन्सेप्ट, जिसमें एक ही एटम जो है, एक ही एटम जो है एक पेयर उठा करके किसी को दे देता है। ऐसा होने पर, ऐसा होने पर इस ऑक्सीजन को ध्यान से सुनिएगा, ऐसा होने पर इस ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। पहले इसके पास टोटल छह थे, ये दो पा गया तो कितना हो गया? आठ हो गया, ठीक। और इस नाइट्रोजन का ये इलेक्ट्रॉन तो उसी का है, तो अभी भी नाइट्रोजन के पास इस समय कितने हैं, इस समय अभी नाइट्रोजन के पास कितने हैं, तो आप बोलोगे कि सर अब यहाँ पे सेवन ही हैं। अरे यार एक दो तीन चार पांच छह सात, ये इन्होंने दिए नहीं है, एकदम से नहीं दे दिए हैं, शेयर किए हैं कि ठीक है भाई हमारा ही इलेक्ट्रॉन है, तुम भी थोड़ी देर के लिए इससे खुश हो जाओ, तो इस वजह से उन्होंने दिए। तो यहाँ पे अभी सात हैं, यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे आठ हैं, और यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे भी आठ हैं। तो देख रहे हो भाई किनारे किनारे आठ, बीच में हो गया सात, तो भैया हो गया ऑड इलेक्ट्रॉन। इस वजह से इस मॉलिक्यूल को ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल बोलेंगे, और ये कहेंगे यहां पर नाइट्रोजन का ऑक्टेट भैया कंप्लीट नहीं करा सकते। इतनी बात समझ में आई जी? आ गई होगी, बड़ी मेहनत लगी इसको समझाने में। चलिए जी नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? C L O two, ये बनाइए आप, ये तो आप खुद ही बना ले जाएंगे। सी एल ओ टू बनाइए, सी एल ओ टू बनाएंगे तो बीच में लिखेंगे क्लोरीन, और यहाँ पर क्या लिखेंगे ऑक्सीजन, और यहाँ पर लिख रहे होंगे ऑक्सीजन, ठीक। यहाँ पर अगर सी एल ओ टू आप बनाएंगे तो आपको दिखेगा कि देखो यार, सीधा मैं बना देता हूँ, यहाँ पे मैं मॉलिक्यूल नहीं बना रहा, C L O two direct बना रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे टोटल सात होगा, तो सात में यार कितना भी बॉन्ड वगैरह तुम बना लो, अगर ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वहां पे है तो वहां पे वो ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल हो गया। सिंपल सा मैं कह दे रहा हूं कि सात है और सात क्या है, एक ऑड नंबर है। इस वजह से यहां पे हमेशा हमेशा क्या होगा, ऑड इलेक्ट्रॉन जरूर मौजूद होगा क्लोरीन के ऊपर, आप चाहे जैसे बॉन्ड बना लो। इस वजह से सी एल ओ टू जो होगा वो एक ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल होगा। आप प्रैक्टिस करेंगे इसको, आप खुद से बना देंगे। चलिए जी नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है एक्सपेंडेड या सुपर या हाइपर वैलेंट ऑक्टेट। ऐसी चीजें सुनने के बाद लगता है पता नहीं क्या नई सी चीज सुन ली है, ये आपके एनसीईआरटी वगैरह में मेंशन है, कहीं ना कहीं आपको दिखाई देगा। डायरेक्टली पूछेगा इनमें से कौन से मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जो हाइपर वैलेंट हैं, ऐसे कौन से हैं जो सुपर ऑक्टेट दिखाते हैं, ऐसे कौन से हैं जो एक्सपेंडेड ऑक्टेट दिखाते हैं। कुछ कठिनाई नहीं, कुछ कठिनाई नहीं है। अगर आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन कहीं पर मौजूद है, आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन कहीं पर मौजूद है, तो उसको क्या बोला जाएगा, उस मॉलिक्यूल को बोला जाएगा एक्सपेंडेड या सुपर या हाइपर वैलेंट ऑक्टेट। तीनों के कहने का सिर्फ एक ही मतलब है। अब देखो पी एफ फाइव, ऐसे मैंने बहुत सारे मॉलिक्यूल यहाँ पे बना के सिखा दिए हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे फॉस्फोरस कितने बॉन्ड बना रहा है, देखो एक दो तीन चार पांच, पांच बॉन्ड बनाएगा तो दस इलेक्ट्रॉन तो सीधा दिख रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ भैया, इसके किनारे किनारे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, दस इलेक्ट्रॉन है। अगर यार दस इलेक्ट्रॉन है तो ये आठ से तो ज्यादा ही है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो फॉस्फेट आयन देख रहे हो, यहाँ पे जो ये फॉस्फोरस है, यहाँ पे उसका एक्सपेंशन हो रहा है ऑक्टेट का, आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं, उनकी जितनी वैलेंसी होनी चाहिए थी उससे वो ज्यादा बना रहे हैं, इस वजह से वहां पे हाइपर वैलेंट शब्द लिखा जाता है। यहाँ पे क्या लिखा जाता है? हाइपर वैलेंट या सुपर। चलिए अब एग्जांपल पी एफ फाइव है, इस वजह से हम पी एफ फाइव बनाते हैं। फास्फोरस के किनारे टोटल कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भैया? टोटल पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने होते हैं? और पांच होते हैं। और पांच अगर है ना तो ये एग्जिस्ट भी करते हैं। देखो तीन चार पांच, क्या करिए, फ्लोरीन बनाइए इनके किनारे, डायरेक्ट बनाइए, डायरेक्ट बनाइए, क्यों बना रहे हैं हम ये सब, अब आपको आता होगा ऐसा मैं मान के चल रहा हूं। देखिएगा क्या होगा, कुछ इस तरीके का भैया स्ट्रक्चर बनेगा। फास्फोरस के किनारे किनारे पांच फ्लोरीन्स दिखाई देंगे। क्या होंगे? पांच फ्लोरीन्स दिखाई देंगे। ऐसा होने की कंडीशन में भैया जो ये फास्फोरस है वो टोटल पांच बॉन्ड बना रहा है, मतलब टोटल किनारे किनारे दस इलेक्ट्रॉन रख रहा है। अगर दस इलेक्ट्रॉन रख रहा है तो यहां पे भैया हो गया क्या, हाइपर वैलेंसी हो गई, या बोलो हमारा जो ऑक्टेट था वो एक्सपेंड कर गया, इस वजह से इस मॉलिक्यूल को एक्सपेंडेड या सुपर या हाइपर वैलेंट ऑक्टेट बोलेंगे। जवाब दीजिए कि ये जो पी एफ फाइव है क्या ये Octet Rule को फॉलो करता है? अरे नहीं करता ना यार, जब आठ इलेक्ट्रॉन होते तब ना बोलते कि ऑक्टेट को फॉलो करता है। इसका मतलब ये जो आप तीनों देख रहे हो ये तीनों ही नहीं फॉलो करते। किसको नहीं फॉलो करते? Octet Rule को फॉलो नहीं करते। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। इस वाली स्लाइड के अंदर मैं आपको कोऑर्डिनेट बॉन्ड के बारे में और अच्छे तरीके से समझाऊंगा और यहीं पर मैं आपको फॉर्मल चार्ज के बारे में बताऊंगा। किसके बारे में? फॉर्मल चार्ज के बारे में बताऊंगा। ध्यान दीजिएगा, एनसीईआरटी में आपके ये दिया हुआ है फॉर्मल चार्ज, ठीक है। जो मेथड दिया गया है उसके अलावा मैं बताऊंगा कि कैसे निकालते हैं डायरेक्टली, और इसके बाद वो एनसीईआरटी वाला मेथड भी मैं यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा। ये चीज़ आपके एनसीईआरटी में मेंशन है कुछ इसी तरीके से, ठीक है। चलिए पीछे चलते हैं भैया, पहले ये समझते हैं कि हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते कैसे हैं, क्या तरीका है उसका। इसको मैं बता चुका हूं लेकिन दोबारा बता रहा हूं ताकि अच्छे तरीके से आप समझ पाएं। लिखा गया है N O three negative. N O three negative में मैंने क्या सिखाया था आपको, आपको क्या करना है, नाइट्रोजन को बीच में लेना है, ऑक्सीजन को क्या करना है, किनारे किनारे लगाना है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे तीन ऑक्सीजन इस तरीके से किनारे किनारे लगा दिया, ठीक है भैया। एक नेगेटिव चार्ज है तो हमें ये नेगेटिव चार्ज कहाँ पे रखना है, ऑक्सीजन के ऊपर रखना है, रख दिया, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, एक बॉन्ड बनाना है जहां पे ओ नेगेटिव है। क्या करना है हमें, ओ नेगेटिव जहां पे है वहां पे एक बॉन्ड बनाना है नाइट्रोजन के साथ। इसमें कोई समस्या है क्या? नहीं होगी। अब देखिए क्या करना है, इसके बाद हम समझेंगे बाकी चीजों को। इतना तो हमें समझ में आ रहा है, या इसी को डायरेक्टली आप बोलना चाहो ना तो ये हटा देता हूं मैं। आप फिलहाल ये कहो कि नाइट्रोजन के पास पांच इलेक्ट्रॉन है। कितने? पांच इलेक्ट्रॉन। तो दो मैंने यहाँ पे बना दिए, दो मैं यहाँ पे बना दे रहा हूं और एक मैं यहाँ पे बना दे रहा हूं। इतनी बात समझ में आ गई। ऑक्सीजन के पास, इस वाले ऑक्सीजन के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, पहले से कितने रहे होंगे, छह। पहले से कितने रहे होंगे, छह, ठीक है। ये रहा भैया छह इलेक्ट्रॉन, ठीक है।
तो ये मैंने छह इलेक्ट्रॉन बना दिए इस वाले ऑक्सीजन के। ये नेगेटिव चार्ज कहने का मतलब क्या है कि वहां पर एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया है। तो चलो जहां पे नेगेटिव बनाया है मैंने वहां पे मैं चलो उसको हटा देता हूं। हटाने के बाद यहाँ पे मैं एक नेगेटिव चार्ज बना रहा हूं ग्रीन कलर से, ठीक है। ये वाला जो नेगेटिव चार्ज है वो किसको बता रहा है, ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो किसको बता रहा है, इस वाले नेगेटिव चार्ज को बता रहा है। इतनी बात हमें समझ में आ गई, ओके। सिमिलरली इस वाले ऑक्सीजन पर आइए, ये जो ऑक्सीजन है इस पर क्या होगा, यहाँ पे भी छह इलेक्ट्रॉन होंगे। तो दो मैंने यहाँ पे बना दिए, दो मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ, तो यहाँ पे ऑक्सीजन के पास भी सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए। यहाँ पे आइए, यहाँ पे भी आपको सिक्स बनाना है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने बनाया दो, फिर दो यहाँ पे बना देते हैं, दो इस साइड बना देते हैं। तो सबके हमने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बना दिए। अब हमें क्या करना, बॉन्ड्स बनाने हैं। अब बॉन्ड्स बनाने हैं तो हमें क्या करना चाहिए वो देखो। हम क्या करेंगे, इस नाइट्रोजन के ये दो इलेक्ट्रॉन हैं उनको इनके साथ कनेक्ट कर दें। क्या करें, इनके साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे हमने कनेक्शन बना दिया, बॉन्ड बना दिया। ऐसा करने पर क्या होगा, इस ऑक्सीजन की वैलेंसी पूरी हो चुकी होगी, इस ऑक्सीजन के पास टोटल आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो चुके होंगे। यहाँ पे देखो, इस ऑक्सीजन को कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, दो की, क्योंकि छह तो था ही, दो उसको मिल जाएंगे नाइट्रोजन वाले, तो उसके आठ पूरे हो गए, कोई समस्या नहीं है, ओके। अब नाइट्रोजन के पास टोटल तीन इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन है, टोटल तीन इलेक्ट्रॉन है। और इस वाले ऑक्सीजन को आप पहले से एक इलेक्ट्रॉन दे चुके हो, तो इस वाले ऑक्सीजन के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अभी कितने हैं, सात हैं। इसको सिर्फ एक की जरूरत है, तो वो क्या करेगा, यहां पे इस तरीके से बॉन्ड बना देगा। भाई नाइट्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन से क्या करेगा, बॉन्ड बना देगा, इसमें कोई समस्या नहीं है। यहां तक की बात हमें समझ में आ गई है। अब देखो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को हमें कनेक्ट करना है। अब हम कैसे कनेक्ट करें, अगर हमने यहाँ पे डबल बॉन्ड बना दिया तब तो भैया ब्लंडर हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन जो होता है ना वो ज्यादा से ज्यादा चार बॉन्ड बना सकता है, या इसी को आप कह सकते हो नाइट्रोजन अपने किनारे मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन्स रख सकता है, क्योंकि नाइट्रोजन का जो वैलेंस सेल होता है वो है n is equal to two, और n is equal to two के अंदर सिर्फ और सिर्फ s और p orbital होते हैं। क्या क्या होते हैं, s और p orbital होते हैं। S के अंदर मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रखा जा सकता है और p के अंदर मैक्सिमम सिक्स इलेक्ट्रॉन रखा जा सकता है। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो मैक्सिमम रखे जा सकते हैं इनके वैलेंस सेल में वो हो गया एट। लेकिन अगर हमने डबल बॉन्ड बना दिए तो यहां देखो ये दो इलेक्ट्रॉन इसी के साथ ऐड हो जाएंगे, तो यहाँ पे चार, यहाँ पे चार, आठ और आठ दो दस हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे एक ब्लंडर आ जाएगा। इसी ब्लंडर से बचने के लिए हम क्या करेंगे, यहां पे हम नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन डोनेट करा देंगे ऑक्सीजन की तरफ। यहां पे हम नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे। कैसे बनाएंगे देखिएगा, नाइट्रोजन क्या करेगा, दोनों इलेक्ट्रॉन दे देगा। क्या करेगा, दोनों इलेक्ट्रॉन दे देगा, क्योंकि मैंने बोला नाइट्रोजन अपने किनारे सिर्फ चार बॉन्ड बना सकता है, तीन बॉन्ड वो बना चुका है, एक ही बॉन्ड बना सकता था, तो उसने क्या किया, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठाए और ऑक्सीजन को दे दिए। क्या किया उसने, दोनों इलेक्ट्रॉन उठाए और ऑक्सीजन को दे दिए। तो इस तरीके से ये NO3 negative का स्ट्रक्चर बन चुका है, ठीक है। अगर आप इस मॉलिक्यूल को लिखना चाहें विदाउट लोन पेयर तो आप इसको डायरेक्टली इस तरीके से लिखिए, नाइट्रोजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और यहाँ पे आप इस तरीके से ऑक्सीजन के साथ जोड़िए और यहाँ पे ऑक्सीजन जोड़ करके इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज बना दीजिए। नेगेटिव चार्ज ये बताएगा कि इस वाले ऑक्सीजन को क्या मिल रहा है, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मिल रहा है। तो ये है शकल किसकी, NO3 negative की। शायद इतनी बात समझ में आई हो। अच्छा जी, अब एक बात और समझना यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे आपको एक बात क्या समझना है वो देखना। यहाँ पे ये जो बनाया गया है ना, इसमें मैं कुछ थोड़ा सा करेक्शन करने वाला हूँ। क्या करने वाला हूँ, थोड़ा सा मैं यहाँ पे करेक्शन करने वाला हूँ। यहाँ पे जो नाइट्रोजन बना हुआ है, यहाँ पे नाइट्रोजन जो बना हुआ है उसके पास जो दो इलेक्ट्रॉन था, क्या था यहाँ पे, क्या था, दो इलेक्ट्रॉन था, उसमें से मैं एक इलेक्ट्रॉन उठा करके इसको देना चाहता हूं। एक इलेक्ट्रॉन कह रहा हूं मैं, नाइट्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन उठा करके इसको दे दो। किसको, इस वाले को दे दो। यहां से, यहां पे पहले कितना था, छह था, कितना था यहाँ पे टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स थे, किसके पास, इस वाले ऑक्सीजन के पास। अगर हम इसका एक इलेक्ट्रॉन उठा करके यहाँ पे दे दें तो यहाँ पे बताओ कितने हो जाएंगे, सेवन हो जाएंगे। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, नाइट्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन हटा करके मैं इनको दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा इनको दे रहा हूँ। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया। अब की बार वाला थोड़ा कलर बदलते हैं, इसको ग्रीन कर लेते हैं। यहाँ वाला एक इलेक्ट्रॉन हमने क्या किया, यहाँ पे रख दिया, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, ओके। अब देखो क्या हुआ, नाइट्रोजन ने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, इसमें कोई समस्या नहीं है। अब बताओ ऑक्सीजन के पास फिलहाल कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सात इलेक्ट्रॉन है। उसको कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, एक इलेक्ट्रॉन की अभी और जरूरत है, जबकि वो नाइट्रोजन से एक ले भी चुका है। तो क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन के साथ इनके बीच में बॉन्ड बना देगा। किसके साथ, इस नाइट्रोजन के साथ वो बॉन्ड बना देगा। अब देखो इस वाले ऑक्सीजन के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, एट हो गए। अच्छा जी, अब तो इसका मतलब ये हुआ कि इनका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इसमें कोई समस्या नहीं है। अब नाइट्रोजन की बात करो, नाइट्रोजन के किनारे किनारे कितने इलेक्ट्रॉन, आप देखो ये रहा, देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, नाइट्रोजन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, ऑक्सीजन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी आठ हो गए, इसके पास भी आठ हो गए। इसका मतलब मैं जो इस समय सोच रहा हूं सही बना रहा हूं, सही सोच रहा हूं। लेकिन मेरे भाई जब इसकी शकल सूरत, ये तो हुआ लुईस स्ट्रक्चर, जब आप इस तरीके की इसकी शक्ल बनाओगे तो कैसे बनाओगे वो देखना। आपको बनाना होगा नाइट्रोजन, यहां पे आपको क्या करना है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, क्या बनाना है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। यहां पे आपको क्या करना है, एक सिंगल लाइन बनाना है ऑक्सीजन, और यहां पे बनाना है नेगेटिव चार्ज, क्योंकि ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कहां से आए, नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में इनके ऊपर मिला था। अच्छा जी, अब चेंज यहां पे कुछ देखने को मिलेगा। नाइट्रोजन ने क्या किया था, अपना इलेक्ट्रॉन उठा करके ऑक्सीजन को दिया था, और कोई भी अपने ऊपर से अगर इलेक्ट्रॉन उठा के किसी को देता है तो वो खुद को पॉजिटिव चार्ज दे रहा होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है और वो नेगेटिव चार्ज को शिफ्ट कर रहा है किसी दूसरे के ऊपर। अब नेगेटिव चार्ज उठ करके अगर यहां आएगा तो ऑक्सीजन के ऊपर बताओ कौन सा चार्ज आएगा? ऑक्सीजन के पास आएगा नेगेटिव चार्ज, और इस नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन दिए थे, इस वजह से नाइट्रोजन को पॉजिटिव चार्ज झेलना पड़ेगा। क्या झेलना पड़ेगा भैया? पॉजिटिव चार्ज यहां पे झेलना पड़ेगा इस नाइट्रोजन को, और बीच में हमें एक बॉन्ड ये वाला देखो दिख रहा है। तो शायद आपको ये समझ में आया हो कि ये चीज मैंने कैसे बनाई है। अब एक चीज समझना ध्यान से, अब इस स्ट्रक्चर को देखो और इस स्ट्रक्चर को देखो ध्यान से, तो क्या समझ में आ रहा है? हमें दिख रहा है कि बाकी पार्ट तो सेम है। क्या बोल रहा हूं मैं? इतना पार्ट तो देखो भैया सेम है, ये पार्ट सेम है, ये पार्ट सेम है, इसमें कोई समस्या नहीं। जो भी बदलाव दिख रहा है, जो भी चेंज दिख रहा है, वो इनके बॉन्ड्स के बीच में दिख रहा है, और इसी को हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड कहते हैं। तो हम ये कहेंगे कि मेरे भाई ये भी क्या है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। इसका मतलब जहां कहीं ऐसा लिखा होगा उसको आप इस तरीके से बना सकते हो कि अगर इलेक्ट्रॉन जिसकी तरफ जाएगा वहां नेगेटिव चार्ज आएगा, और जो इलेक्ट्रॉन देगा उसकी तरफ पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो ये दोनों चीजें इक्विवेलेंट हैं, इसमें कोई अंतर नहीं है। इसी चीज का एक दूसरा रिप्रेजेंटेशन है ये। I hope आपको समझ आया हो कि ये, ये और ये एक ही बात है, एक ही मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट कर रही हैं। शायद समझ में आपको आ चुका होगा कि मेरे भाई कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो होता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो होता है उसको लिखने का हमारे पास अब दो तरीका आ चुका है। पहला तरीका कहता है कि आप यहां पे नाइट्रोजन से शिफ्ट करा रहे हो दो इलेक्ट्रॉन को एक साथ ऑक्सीजन के पास। इसी को कहने का दूसरा तरीका होगा कि इनके बीच में एक कोवलेंट बॉन्ड इस तरीके से बनाओ। क्या बोला मैंने? कोवलेंट बॉन्ड बनाओ। अब की बार मैंने इसको कोवलेंट इसलिए बोला है क्योंकि इस वाले में एक इलेक्ट्रॉन इधर का और एक इलेक्ट्रॉन इधर का शेयर करके ये बॉन्ड बना रहे हैं। और कोऑर्डिनेट बॉन्ड को अगर कोवलेंट बॉन्ड के फॉर्म में लिखना हो तो दोनों के बीच में एक लाइन बनाओ, जो इलेक्ट्रॉन देता है उस पर पॉजिटिव लगाओ, जो इलेक्ट्रॉन रिसीव करता है उसके ऊपर नेगेटिव लगाओ। अब आपके मन में अगर सवाल हो कि सर नेगेटिव यहां क्यों लगाऊं, तो जवाब यह है कि मेरे भाई इलेक्ट्रॉन जाएगा और इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है, इस वजह से इस पर नेगेटिव चार्ज लगेगा। I hope आपको ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा होगा। अब मैं डायरेक्टली लगाना आपको सिखाऊंगा। एच एन ओ थ्री बनाना है, सिंपल सी बात, ऐसा ही तो एच एन ओ थ्री बनेगा, ठीक है। एच एन ओ थ्री ऐसा ही कुछ बनेगा। मैं इसको हटा रहा हूं भाई, यहां पे हटा देता हूं। अब मैं आता हूं भैया एच एन ओ थ्री पे। देखो ये वाला जो H N O three molecule है, ये वाला भी तो कुछ ऐसा ही बनेगा, ठीक है। एन ओ थ्री बनाया, अब हाइड्रोजन कहां लगाऊं? अब की बार कोई नेगेटिव चार्ज तो है नहीं। अगर नेगेटिव चार्ज नहीं है तो क्या मैं ये ग्रीन वाला हटा दूं? क्या मैं ये ग्रीन वाला जो लगाया था एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन वो हटा दूं? जवाब होगा हाँ। अगर आप उसको हटा देंगे, ध्यान दीजिएगा, अगर आप उसको हटा देंगे तो इस ऑक्सीजन के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अभी कितना दिख रहा है? देखो भाई, एक ये, एक ये, कितने हो गए? दो, और ये हो गया तीन, चार, पांच, छह, सात। अभी ऑक्सीजन के पास टोटल सात इलेक्ट्रॉन मौजूद है। इसका मतलब अगर मैं ये वाला हाइड्रोजन इसके साथ क्या करा दूं, जोड़ दूं, पेयर करा दूं, बॉन्ड बना दूं, तो शायद यहां का काम बन जाएगा। क्या होने वाला है देखो, ये है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन। हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन। यहां पर ऑक्सीजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ मैं इसका गठबंधन करा देता हूं। क्या करा देता हूं? गठबंधन करा देता हूं। जब मैं गठबंधन कराऊंगा तो इस वाले ऑक्सीजन का क्या पूरा होगा, ऑक्टेट पूरा होगा। इसका मतलब अभी जो मैंने बनाया है यही एच एन ओ थ्री है, यही एच एन ओ थ्री है मेरे भाई, क्योंकि यहाँ पे इनका ऑक्टेट पूरा है, इनका पूरा है, इनका पूरा है, इनका पूरा है और इनका डुबलेट पूरा हो रहा है। ये क्या हो रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन रख रहे हैं, हीलियम जैसा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन गेन कर रहे हैं। कौन, ये हाइड्रोजन। इस वजह से हमने जो अभी मॉलिक्यूल बनाया हुआ है निश्चित रूप से वो एच एन ओ थ्री को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। अच्छा जी, अब इसकी शकल सूरत थोड़ा सा अच्छे से बनाइए, अभी दिख नहीं रहा है उस वाला जैसा पहले आपने बनाया था। देखो भाई ये बनाइए, इसमें कोई समस्या है क्या? नहीं होगी। अब आपको क्या करना है, अगर आप इसके बीच में सिंगल लाइन बनाना चाहते हो इस तरीके से, तो इस पर प्लस बनाओ, इसके ऊपर नेगेटिव बनाओ। अच्छा जी, और यहाँ वाले पे क्या करना है, यहाँ पे एक ऑक्सीजन लगाना है और इससे एक हाइड्रोजन इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। तो अभी जो आप शकल देख रहे हो यही है एच एन ओ थ्री, या आप इसी को लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि भैया देखो ये नाइट्रोजन क्या कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है किसको, ऑक्सीजन को। तो ये भी एच एन ओ थ्री का ही रिप्रेजेंटेशन है, यही मॉलिक्यूल रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, एच एन ओ थ्री को। I hope समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अब आपको कोऑर्डिनेट बॉन्ड का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। अब आते हैं भैया ओ थ्री पे। किस पे, ओ थ्री पे। ओ थ्री में क्या होगा, एक होगा ऑक्सीजन बीच में, इसके किनारे किनारे दो ऑक्सीजन होंगे। कितने ऑक्सीजन होंगे, दो ऑक्सीजन होंगे। ये जो आपको बीच में ये वाला ऑक्सीजन दिख रहा है, इसके पास बताओ कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, इसके पास होंगे भैया छह इलेक्ट्रॉन। भाई सारे ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं, छह। तो सबके पास अभी हम छह इलेक्ट्रॉन बनाएंगे, सिक्स इलेक्ट्रॉन इस तरीके से हम बना देंगे। ठीक है भाई, मैंने बना दिया, ओके। अब देखो अगर इनको इनके साथ जुड़ना है, या ये कह लो अगर हमें इसका ऑक्टेट कंप्लीट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके साथ दो बॉन्ड बनाना पड़ेगा। चलिए जी, इनके बीच में क्या करिए, दो बॉन्ड बना दीजिए। थोड़ा सा अच्छा बनाते हैं, यहाँ पे क्या करेंगे, दो बॉन्ड बना देंगे। इनके बीच में दो बॉन्ड बन गया तो इस वाले ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, क्योंकि देखो छह इसके खुद के, दो इसके वाले मिलके आठ हो जाएंगे, इसका ऑक्टेट भर गया। अच्छा, इस वाले का भी क्या हुआ, इस वाले का भी ऑक्टेट पूरा हो गया। अरे यार ये देखो ना, छह इसके हैं, दो इसके वाले, तो यहां पे भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। सर जब इनका भी कंप्लीट हो गया, इनका भी कंप्लीट हो गया, तो ये भाई साहब क्या अकेले घूमेंगे? नहीं नहीं, इनको इनके साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। कनेक्शन का क्या तरीका होगा, कनेक्शन का तरीका होगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड। हम यहां पे क्या करेंगे, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठाएंगे और इन भाई साहब को सपोर्ट करेंगे। क्या करेंगे, इन भाई साहब को सपोर्ट करेंगे। ऐसा करने पर क्या होगा, इस ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। और यहां पर तो पहले से कंप्लीट था, यहां पर भी पहले से कंप्लीट था। I hope आपको यह बात समझ में आई हो कि इसका स्ट्रक्चर कैसा दिखेगा। तो ओ थ्री मॉलिक्यूल कुछ इस तरीके का दिखता है। अगर आप इसको ऐसा बनाना चाहते हो जो अभी पढ़ाया था प्लस माइनस वाला, तो कैसे बनाएंगे देखिएगा। यहाँ पे आप बीच में ऑक्सीजन बनाइए, यहाँ पे बनाइएगा, यहाँ पे बनाइएगा। आपको क्या करना है, इनके बीच में क्या करना है, डबल बॉन्ड बनाना है। तो हमने क्या किया, इनके बीच में डबल बॉन्ड बना दिया।
इस ऑक्सीजन और इस ऑक्सीजन के बीच में अगर आप कोवलेंट बॉन्ड बनाना चाहते हो तो बना लो। क्या बनाना है? कोवलेंट बॉन्ड बनाना चाहते हो निश्चित रूप से बना लो, लेकिन आप क्या देख रहे हो कि इलेक्ट्रॉन दे कौन रहा है? दोनों इलेक्ट्रॉन दे रहा है ये वाला ऑक्सीजन, इस वजह से इस पर लगाइएगा पॉजिटिव चार्ज और इस वाले ऑक्सीजन पे लगाइएगा नेगेटिव चार्ज। क्या बोला? इस वाले ऑक्सीजन पे लगाइएगा नेगेटिव चार्ज। तो अभी जो आप सकल सूरत स्ट्रक्चर देख रहे हो मेरे भाई, वो किसका है? ओ थ्री का स्ट्रक्चर है। आप चाहो ये बना लो, आप चाहे ये बना लो, दोनों एक ही बात है। अब आते हैं भैया फॉर्मल चार्ज पे। किस पे? फॉर्मल चार्ज पे। फॉर्मल चार्ज बड़ा ही आसान है। क्या है? बड़ा ही आसान है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत आसान है। अगर आप ये स्ट्रक्चर बना लेगा ये वाला, तब तो फॉर्मल चार्ज जैसी कोई चीज आपको कठिन लगने ही वाली नहीं है। देखिएगा, मैं सिर्फ इसी पर फोकस करूंगा, मैं इसको हटा रहा हूं। क्या कर रहा हूं? मैं इसको हटा रहा हूं मेरे भाई, ठीक है। अगर मैंने इसको हटा दिया तो देखो बचा हमारे पास ये सकल सूरत। हमें क्या देखना है? फॉर्मल चार्ज देखना है। क्या आपको इसमें कहीं चार्ज दिख रहा है? सिर्फ चार्ज बताओ, कहीं चार्ज दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है। इस वाले पे मुझे दिख रहा है, इस वाले पे मुझे दिख रहा है कि यहां पे माइनस वन का चार्ज है। इस वाले पर कितने का चार्ज है? माइनस वन का। इस वाले पर कितने का चार्ज है? इस वाले पर प्लस वन का चार्ज है। इस वाले के ऊपर प्लस वन का चार्ज है। और इस वाले ऑक्सीजन पर बताओ कितने का चार्ज है? बताओ इस वाले ऑक्सीजन पर कितने का चार्ज है? इस वाले पर जीरो का चार्ज है। कितना है? इस पर जीरो का चार्ज है। यहां पे आपको दिख रहा है, यहां पे कोई चार्ज नहीं बना हुआ। अरे मेरे भाई, ऑक्सीजन को छह इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, सॉरी ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी और दोनों इलेक्ट्रॉन यहां से मिल गए, उसको चार्ज गेन करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो यहां पे जो ये चार्ज देख रहे हो ना, जो यहां पे आप ये वाला चार्ज देख रहे हो zero plus one minus one, यही फॉर्मल चार्ज बोले जाते हैं उस पर्टिकुलर एटम का। यहां जो आप ये वाला ऑक्सीजन देख रहे हो, इस वाले ऑक्सीजन पे भैया कोई चार्ज नहीं है, जीरो चार्ज है, तो बोला जाएगा इस एटम पर फॉर्मल चार्ज जीरो है, क्योंकि यहां पे हमें जब स्ट्रक्चर बना रहे हैं Lewis Dot Structure के थ्रू हमने ये स्ट्रक्चर जो प्रेडिक्ट किया है, तब हमें इस ऑक्सीजन पर, इस एटम पर कोई चार्ज नहीं मिला, तो हम बोलेंगे यहां पे फॉर्मल चार्ज कितना है? जीरो है। कितना भैया? यहां पे फॉर्मल चार्ज जीरो है इस वाले ऑक्सीजन के लिए। इस वाले ऑक्सीजन पर माइनस वन का फॉर्मल चार्ज, कितने का चार्ज है? माइनस वन का फॉर्मल चार्ज है। लेकिन इस वाले ऑक्सीजन पे, इस वाले ऑक्सीजन पे प्लस वन का फॉर्मल चार्ज है। इसी को पता नहीं क्या क्या बड़ा बड़ा वो दिखा करके ये फॉर्मूला वो फॉर्मूला इनसे बताया जाता है, कोई जरूरत नहीं है। मॉलिक्यूल को ऐसा लिखो तुरंत प्रेडिक्ट हो जाएगा, तुरंत लिखते ही समझ में आ जाता है कि भैया यहाँ पे कौन सा चार्ज होगा। अच्छा सर एक ही एग्जाम्पल बताया, और एग्जाम्पल बताइए। जी बताऊंगा। एच एन ओ थ्री के अंदर आइए, ये आपको एच एन ओ थ्री दिख रहा है, हाँ दिख रहा है। यहां पे जो ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है इसको क्या करिए, कोवलेंट बनाइए। क्या बनाइए? इसको आप कोवलेंट बनाइए। जब आप इसको कोवलेंट बनाएंगे, क्या करेंगे, जब आप इसको कोवलेंट बनाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से बनाना होगा। ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज, और जैसे ही नाइट्रोजन पे आप पॉजिटिव चार्ज लाएंगे आपको समझ में आ चुका होगा किसका क्या फॉर्मल चार्ज होगा, किसका क्या फॉर्मल चार्ज होगा। मेरे भाई इस वाले ऑक्सीजन पर कितना फॉर्मल चार्ज है?
माइनस वन का फॉर्मल चार्ज है। इस वाले ऑक्सीजन पे कितना चार्ज है? जीरो का चार्ज है, क्योंकि उसको दो बॉन्ड बनाने रहते हैं, उसने दो बना दिए हैं। ऑक्सीजन को कितने बनाने होते हैं? दो, लेकिन उसका एक बॉन्ड कम है, कम मतलब माइनस वन है। आप इस तरीके से भी समझ सकते हो। नाइट्रोजन देखो, नाइट्रोजन पर कौन सा चार्ज दिख रहा है? पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, इसका मतलब नाइट्रोजन पर प्लस वन का फॉर्मल चार्ज होगा। इस वाले ऑक्सीजन पे आओ, ये वाला जो ऑक्सीजन दिख रहा है इस पर फॉर्मल चार्ज जीरो है, क्योंकि इसको दो बॉन्ड बनाने रहते हैं, उसको दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, दोनों उसको मिल जा रहे हैं, एक नाइट्रोजन से एक हाइड्रोजन से, इसका मतलब उसका पेट भरा हुआ, उस पर कोई चार्ज नहीं है, उसको जीरो चार्ज मिलेगा। हाइड्रोजन को भी कितने बॉन्ड बनाने होते हैं? सिर्फ एक बॉन्ड बनाने होते हैं, उसने बना रखे हैं, इस वजह से हाइड्रोजन के ऊपर भी जीरो फॉर्मल चार्ज आएगा। तो इस तरीके से अगर आप स्ट्रक्चर बनाएंगे तो फॉर्मल चार्ज चुटकियों में निकल के बाहर आएगा, बहुत कठिन करके पढ़ने की जरूरत नहीं है। I hope आपको समझ में आ चुका होगा। चलते हैं नेक्स्ट वाले पर। ये फॉर्मूला आपके एनसीईआरटी में मेंशन किया गया है। अगर आप ये चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं कि ये किस तरीके से लगेगा तो आप एक एग्जाम्पल देख लीजिए, वही ओ थ्री वाला। क्या करना है, ओ थ्री के केस में देख लीजिए, आपको ऑक्सीजन लेना है, यहाँ पे ऑक्सीजन है और यहाँ पे ऑक्सीजन है। हमने अभी देखा था, हमने अभी देखा था कि यहाँ पर मेरे भाई आपको क्या करना होगा, दो बॉन्ड बनाना होगा। और यहाँ वाले में हमें क्या करना होता है, मैंने बताया था कि अगर यहाँ पे कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन ऐसा हो जाता है ना, दो इलेक्ट्रॉन जाता है। अब इसी को बनाने का तरीका क्या है, इसको हटा दो, इसको हटा दो और आप क्या करो, ध्यान दीजिएगा, एक इलेक्ट्रॉन उठा करके इसको दे दो। अरे मेरे भाई, इसके बाहर इलेक्ट्रॉन कितने थे, कितने थे भैया, छह इलेक्ट्रॉन थे, छह इलेक्ट्रॉन थे ना इसके बाहर। अगर मैं इससे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे ट्रांसफर करा दूं तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, सात इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। मैंने क्या किया, यहाँ का एक इलेक्ट्रॉन उठाया, इसको दे दिया, तो यहाँ पे सात हो गए। अब यहाँ पे टोटल छह थे, छह में से क्या हुआ कि दो ने तो बॉन्ड बना लिया, छह में से दो ने देखो बॉन्ड बना दिया, छह में से दो ने बॉन्ड बना दिया और एक हमने सामने दे दिया, इसका मतलब इसके पास कितना बचा होगा, अब इसके पास सिर्फ पांच इलेक्ट्रॉन होगा। अरे देख लो भैया, अरे देख लो भैया ध्यान से, इस वाले ऑक्सीजन के पास देखो एक दो तीन चार पांच, और ये वाला इलेक्ट्रॉन, ये वाला इलेक्ट्रॉन एक्चुअली किसका है, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसका है, हमने यहां से वहां ट्रांसफर किया है Lewis Dot Structure को बना करके समझाने के लिए, या बोलो इनके ऑक्टेट को भरने के लिए। ऐसा काम हुआ, समझ में आया। अब देखो यहां पे क्या होगा, इनके बीच में बॉन्ड बनेगा। इतनी बात समझ में आ गई। तो अभी जो शकल सूरत आपको दिख रही है यही है Lewis Dot Structure. आपके एनसीईआरटी में भी ये चीज मेंशन की गई है। तो इस तरीके से जो शकल दिख रही है ये हमारा Lewis dot structure of O three है। ये इनिशियली हम ऐसा बनाते हैं, ठीक है। अब देखो, अगर हमें इस वाले ऑक्सीजन पे क्या निकालना हो, फॉर्मल चार्ज निकालना हो, इस वाले ऑक्सीजन पे अगर हमें फॉर्मल चार्ज निकालना हो तो वहां पे हमें क्या करना होगा, ये वाला फॉर्मूला लगाना होगा। अब ये इतना भीषण है कि ये याद करना ही कठिन पड़ जाता है बच्चे के लिए, उससे अच्छा तो आप डायरेक्टली क्या करिए, बढ़िया वाला स्ट्रक्चर पीछे वाला बनाइए और उस पर प्लस माइनस देख के आंसर बताइए। लेकिन कोई बात नहीं, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर एनसीईआरटी तो पढ़ाया करो। देखो भैया लिखा है formal charge of an atom in a Lewis structure, ये लुईस स्ट्रक्चर है और यहां पर एक एटम पर फॉर्मल चार्ज कितना होगा लिखा जा रहा है is equal to total number of valence electron in the free atom.
अगर ये ऑक्सीजन फ्री घूमता तो उसके पास उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते? सिक्स इलेक्ट्रॉन होते। कितने होते? सिक्स होते। तो हमने लिख दिया सिक्स। इसके बाद क्या लिखा गया? माइनस। इसके बाद क्या करना है, यहां पर एक ब्रैकेट लगाना है। यहां पर भी देखिए लिखा गया है total number of non bonding electrons. Non bonding electrons का मतलब होता है जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते। ये जो ऑक्सीजन है उसके पास नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कौन कौन से हैं? देखो ये वाले दो तो बॉन्ड बना रहे हैं, लेकिन ये जो बचा हुआ है ये वाला और ये वाला, ये दोनों इलेक्ट्रॉन, सॉरी ये दोनों पेयर के जो अंदर इलेक्ट्रॉन है, मतलब कि जो ये चार इलेक्ट्रॉन हैं ये नॉन बॉन्डिंग है, मतलब कि ये पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं बॉन्डिंग के अंदर। क्या कर रहे हैं? पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। इस वजह से total number of non bonding electron on that atom कितना हुआ? चार। कितना भैया? चार। यहां पे हमने लिख दिया फोर। इसके बाद भैया ब्रैकेट कर दो बंद। जो जो एनसीईआरटी कह रही है मैं वही कर रहा हूं। माइनस वन बाई टू। इसके बाद लिखा है total number of bonding electrons. Bonding electrons कितने हैं? इनके बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं भैया? दो। कितने हैं? दो। अरे यार ये दो ही इलेक्ट्रॉन तो हैं जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो यहां पे इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो भैया, सिक्स माइनस फोर माइनस ये टू टू कट जाएगा, हो जाएगा माइनस वन। कितना हो जाएगा? यहां पे हो जाएगा टू इंटू टू, सॉरी यहां पे कितना होगा? Total number of bonding electrons. यहां से जुड़े हुए बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स दो कैसे होंगे? ये दो तो इसके खुद के दो सामने से, मतलब हो गया चार। ठीक, तो अगर इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा? यहां पे आएगा टू। कितना आएगा? टू आएगा। तो जब आप देखोगे तो ये हो जाएगा सिक्स और ये भी सिक्स। सॉल्व किया, क्या मिला बताओ? जीरो मिला। क्या मिला? जीरो मिला। तो यहां से हमें समझ में आया कि इस वाले ऑक्सीजन का, इस वाले ऑक्सीजन का जीरो फॉर्मल चार्ज आएगा जब हम इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। यहां पे देखो बॉन्डिंग वाले में कंफ्यूज मत होना, लिखा था total number of bonding electrons, दो तो इसके खुद के हैं, दो सामने से मिल रहे हैं, तो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने वाले ये चार इलेक्ट्रॉन हो गए, क्योंकि इनके बॉन्ड कितने हैं? दो बॉन्ड, और दो बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? चार होंगे। तो I hope आपको यहां की बात समझ में आई होगी। चलिए अब चर्चा कर लेते हैं इस वाले ऑक्सीजन पे। इस वाले ऑक्सीजन के अंदर देखिएगा, अब लिखा गया है, पहले शुरुआत से देखते हैं, फॉर्मल चार्ज ऑफ दिस। ठीक है भैया, हमें क्या करना है? फॉर्मल चार्ज निकालना है, फॉर्मल चार्ज निकालना है। उसके लिए हमें क्या करना होगा? Total number of valence electron in the free atom. Free होता ऑक्सीजन तो कितने होते? छह होते। माइनस क्या करना है? एक ब्रैकेट लगाना है। माइनस के बाद लिखा गया है कि total number of non bonding electrons. अच्छा जी, नॉन बॉन्डिंग बचे कितने? बॉन्डिंग में तो बहुत सारे गए हुए हैं, नॉन बॉन्डिंग में सिर्फ यही दो इलेक्ट्रॉन बचे हैं, यहां पर सिर्फ यही दो बचे हैं। इसका मतलब हम लिखने वाले हैं माइनस टू, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर लिखेंगे माइनस हाफ, क्या लिखेंगे? माइनस हाफ लिखेंगे। यहां तक मैं पहुंचा चुका। अगला है यहां पर total number of bonding electrons. Bonding electrons यहां पे कितने हैं? देखो एक दो तीन चार पांच छह, यहां पे छह बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स आपको दिख रहे हैं। अगर हम यहां पे सिक्स बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से लिख दें, क्या करें, सिक्स बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से लिख दें तो हमें क्या मिलेगा? सिक्स माइनस टू माइनस हाफ करोगे हो जाएगा थ्री, इसका मतलब सिक्स माइनस फाइव हो गया भैया प्लस वन, कितना? Plus one. तो भैया हमने पहले भी बताया था कि इस वाले ऑक्सीजन पर, हमने पहले भी बताया था कि इस वाले ऑक्सीजन पे प्लस वन आता है, उसी को हमने कैलकुलेट करके दिखा दिया आपकी उस एनसीईआरटी के इस फॉर्मूले के हिसाब से कि भैया यहां पे भी कितना आएगा, प्लस वन आएगा। अब आते हैं इस वाले पे, अब आते हैं इस वाले पे, आप इसको नोट कर लीजिएगा, मैं ये चीज यहां से हटा रहा हूं, ठीक है, ओके भाई। अब देखिएगा ये वाला ऑक्सीजन है, इस पर क्या होगा, यहां पे भी हमें क्या करना है, फॉर्मल चार्ज निकालना है। तो formal charge is equal to total number of valence electron in the free atom. Oxygen अगर फ्री होता तो उसके पास छह इलेक्ट्रॉन होते, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अगला लिखा गया minus total number of non bonding electron, क्या लिखा गया है, नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं भाई, यहां पे देखो एक दो तीन चार पांच छह, यहां पे छह जो है नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, कितने, छह नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है। और बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन कितने हैं, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन कितने हैं भाई, बॉन्डिंग कितने होंगे, एक ये वाला एक ये वाला, दो हो गए क्योंकि एक बॉन्ड है ना उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन होंगे, तो यहाँ पे आपने कर दिया टू। अब ये देखो टू और टू कट जाएगा, वन हो जाएगा, मतलब माइनस वन, तो उधर होगा सिक्स माइनस सेवन, इसका मतलब माइनस वन कितना आएगा, इसका मतलब यहाँ पे भी होगा माइनस वन। और मैंने पहले ही बता दिया था किस वाले ऑक्सीजन पे कितना आएगा, माइनस वन आएगा। पीछे जाकर के देख लीजिए इस वाले ऑक्सीजन पे कितना आएगा, यहाँ पे माइनस वन आएगा। अगर आपको एनसीईआरटी फॉलो करनी है, आपको अपने बोर्ड के अंदर लिखना है, तो आप ये कहानी भरपूर लिखा करिए, कोई समस्या की बात नहीं। लेकिन मेरे भाई आप क्या हो, एडवांस के बच्चे हो, आप हो नीट की तैयारी कर रहे, आप JEE मेंस दे रहे हो, उसकी कुछ औकात होती है, तो आप अपनी औकात कुछ इस तरीके से बनाइए कि देखते ही पता चल जाए फॉर्मल चार्ज कितना है। फॉर्मल चार्ज इस चैप्टर का सबसे छोटा सा टॉपिक है, सबसे नन्हा सा टॉपिक है, शकल देख करके बताना सीखो, ठीक है। ठीक है भैया जी, अब आते हैं नेक्स्ट पे। क्या नेक्स्ट स्लाइड में हमें कुछ पढ़ना है? ये हमें नेक्स्ट वाले लेक्चर के अंदर पढ़ना है। तो मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। और अगली वीडियो में मैं आपको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पढ़ाऊंगा और बहुत अच्छे तरीके से हम एक एक लाइन पढ़ेंगे। एनसीईआरटी तो कवर करेंगे ही, उसके अलावा कुछ और अच्छी चीज़ें सीखेंगे जो एडवांस लेवल की होंगी, जो आपके नीट के, JEE मेंस के और आईआईटी के पेपर में पूछी जाएंगी। तो शायद आपको ये स्लाइड देख करके मजा आ रहा होगा कि हाँ भैया नेक्स्ट क्लास और मज़ेदार होने वाली है। मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए।